हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है पगला एक्सप्लेन चैनल पे। तो आज हम लोग एक्सप्लेन करने वाले हैं invincible after shocking my empress wife को। आज नई वीडियो नहीं आएगी क्योंकि मैंने सोचा उसे एक घंटे की बना दूं, आधे घंटे की बनाऊंगा तो व्यूज कम आएंगे, फायदा कम होगा, इसलिए आज तुम लोग इससे काम चला लो। तो दोस्तों, हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि वोकिंग ने टियान को किसी सेक्ट के अंदर भेजा था और वो लोग मदद के बदले में वोकिंग को कुछ देने वाले थे, जिसकी मदद से टियान अपनी स्ट्रेंथ को और भी ज्यादा अच्छी कर सकता था। इसके बाद टियान की मुलाकात वहाँ की सेक्ट लीडर मदर क्वीन से होती है, जो कि टियान को अपने चार्म की मदद से फंसाने की कोशिश करते हैं, लेकिन टियान सख्त लौंडा था और वो अपनी बीवी से गद्दारी नहीं कर सकता था, इसलिए वो चार्म के अंदर नहीं फंसता है। इसके बाद टियान को पता चलता है कि मिरर को यहाँ पे इसलिए लाया गया था ताकि वो मिरर की मदद से एक पाउंड के अंदर से दुष्टता को दूर कर सके। इसके बाद टियान अपने मिरर का इस्तेमाल करता है और आसानी के साथ उस पॉल्यूशन को दूर कर देता है, लेकिन पॉल्यूशन को दूर करने की वजह से उसे काफी ज्यादा पावर्स का यूज करना पड़ा था, इसीलिए वो सूख के पिचक जाता है, जिसके बाद उसे गेस्ट रूम के अंदर उठा के फेंक दिया जाता है। बस यहीं तक थी हमारे पिछले एपिसोड की रिकैप। इसलिए एपिसोड की शुरुआत में हम लोग टियान को उसके कमरे के अंदर देखते हैं, जहाँ पे हेवनली मिरर ने पूरी तरीके से उसकी ताकत को खींच लिया था, लेकिन वो बहुत जल्दी ही रिकवर कर लेता है उसके सिस्टम की वजह से, और उसे समझ में आ जाता है कि वोकिंग ने इसीलिए उसे सभी पावरफुल वेपन्स नहीं दिए थे क्योंकि उसे अच्छे से पता था कि उसका पति मारा जा सकता है। खैर उसके बाद वहाँ पे सेंट आती है, जो कि इस बात को देख के हैरान हो जाती है कि टियान ने इतनी जल्दी अपनी स्पिरिचुअलिटी को रिकवर कर लिया, जबकि वो पूरी तरीके से खाली हो चुका था। वहीं पे टियान की नाक भी लंबी हो जाती है और सिस्टम उसे सेंट को सॉक करने के लिए ऑरा कल्टीवेशन के 300 पॉइंट देता है। जिसके बाद वहाँ पे मदर क्वीन आती है, जो कि सेंट से कहती है कि वो ये सभी बातें किसी आदमी से नहीं कह सकती हैं। तो फिर सेंट माफी मांगती है और टियान से दूर हो जाती है, और उसके दूर होते ही मदर क्वीन आगे बढ़ती है, जो कि टियान से चिपकते हुए कहती है कि तुम्हारी फिजिक बहुत ज्यादा कमाल की है लौंडे, और मैं तुम्हें अपना ग्रेटिट्यूड दिखाने के लिए ये उम्मीद करती हूँ कि तुम कुछ दिनों के लिए हमारे यहाँ पे रुक जाओगे और तुम हमारे याओची होली लैंड से किसी भी तरह के एल्जियर को ले सकते हो। लेकिन टियान इस ऑफर को मना कर देता है और अपने मन के अंदर सोचता है कि अगर वुकिंग को इसके बारे में पता चला तो वो मेरी हड्डियां निकाल लेगी। इसके बाद टियान मदर क्वीन से कहता है कि वो उसकी वाइफ ने उसे बताया था कि यहाँ पे कई इसी तरह का पूल है जो कि उसकी फिजिक को ताकतवर बना सकता है, और उसने ये भी कहा था कि मदर क्वीन इस रिक्वेस्ट को बिल्कुल भी मना नहीं कर पाएंगी। तो फिर मदर क्वीन इस रिक्वेस्ट को बिल्कुल भी मना नहीं कर पाती हैं और उसे बताती हैं कि वो इमॉर्टल स्प्रिंग के अंदर जा सकता है, कोई भी दिक्कत नहीं है। मदर क्वीन टियान से कहती हैं कि उन लोगों की डील वहां पे मिरर के बदले में इमॉर्टल एल्जियर को देने की हुई थी, लेकिन अगर टियान इमॉर्टल स्प्रिंग के अंदर जाना चाहता है तो फिर वो मना नहीं करेंगी, लेकिन टियान को कुछ सवालों के जवाब देने पड़ेंगे। टियान कहता है पूछो यार, केबीसी का बहुत बड़ा फैन हूँ मैं। इसके बाद मदर क्वीन आगे बढ़ती हैं और टियान को छूते हुए बड़े ही चार्म के साथ उससे पूछती हैं कि वो किंग बेहतर है या फिर वो। इस पे टियान अपनी जान को खतरे में न डालते हुए प्यारा सा जवाब देता है कि मदर क्वीन बहुत ज्यादा खूबसूरत है, लेकिन उसकी वाइफ नेचुरली बहुत ज्यादा खूबसूरत है। जिसपे मदर क्वीन गुस्सा होकर कहती है ठीक है ठीक है, यहाँ से दफा हो जाओ, जाओ और जाके इमॉर्टल स्प्रिंग में सो जाओ। और वो उसके ऊपर थप्पड़ मार के उसे दिवाले तोड़ते हुए स्प्रिंग की तरफ फेंक देती हैं। जिसपे सेंट हैरान होकर पूछती है कि आपने अभी क्या किया। तो फिर मदर क्वीन आगे से कहती है कि उसे चोट नहीं लगेगी, उसकी फिजिक काफी ज्यादा शक्तिशाली है और बस उसने वुकिंग के डार्लिंग को यहाँ से हॉट स्प्रिंग भेज दिया है, बस दूसरे रास्ते से। इसके बाद हम लोग इमॉर्टल स्प्रिंग को देखते हैं। इसके बाद हम लोग मदर क्वीन की सेक्ट की एक लेडी को देखते हैं जो कि किसी होली सन को लेके जा रही थी। वहीं पे होली सन हमें बताता है कि इमॉर्टल स्प्रिंग का ऑरा बहुत ज्यादा शक्तिशाली है और उसके अंदर कई सारे मिनरल्स हैं जो कि बॉडी को बहुत ज्यादा शक्तिशाली बनाने में मदद करते हैं। जिसपे वो लड़की होली सन को बताती है कि इमॉर्टल स्प्रिंग के अंदर जो पानी होता है वो इमॉर्टल वाटरफॉल से आता है जो कि ऊपर से झरने के रूप में नीचे गिरता है। इसीलिए जितने भी डिसाइपल हैं वो सभी उसके नीचे बैठ के कल्टीवेट करते हैं, जिसकी मदद से उनकी स्ट्रेंथ और भी ज्यादा बढ़ जाती है। और ये झरना है वो सीधा भाई स्काई से आता है, यानी कि आसमान से। इसीलिए जब पानी नीचे की तरफ गिरेगा तो फिर उसका धक्का और प्रेशर बहुत ज्यादा हाई होगा जो सर को भाई फाड़ सकता है अगर कोई नॉर्मल इंसान उसके नीचे बैठे। इसीलिए वो लड़की होली सन को बताती है कि अगर वो झरने के नीचे ज्यादा देर तक बैठेगा तो फिर उसकी बॉडी पूरी तरीके से डैमेज भी हो सकती है। उसी टाइम पे हम लोग देखते हैं कि पेड़ के अंदर से एक और लड़की बाहर निकलती है जो कि उस लड़की से कहती है कि इमॉर्टल स्प्रिंग के अंदर मर्दों को आने की बिल्कुल भी इजाजत नहीं है। हमें पता चलता है कि इनका नाम एल्डर कीलिंग है और वो लड़की उन्हें बताती है कि होली सन यहाँ पे परमिशन लेके आया है, इसीलिए वो बेशक झरने के नीचे बैठ के कल, कल्टीवेट कर सकता है। जिसपे एल्डर किलिंग होली सन से कहती है कि अगर तुम्हें सेक्ट मास्टर ने परमिशन दी है तो फिर मुझे कोई भी दिक्कत नहीं है, बस उल्टे सीधे हरकतें मत करना, नहीं तो आंखें निकाल के कंचे खेल लिए जाएंगे। हम लोग होली सन को देखते हैं तो फिर उसे हवा लग गई थी और वो वहाँ की सभी लड़कियों को देख के काफी ज्यादा हैरान हो गया था। इसके बाद जब वो उस एरिया में पहुंचता है जहाँ पे नहाया जाता है तो फिर वहाँ पे हम लोग कई सारे सिस्टर्स को देखते हैं जो कि पानी के अंदर मजे कर रही थी और पूरी तरीके से एंजॉय करते हुए एक दूसरे के ऊपर पानी फेंक रही थी। वहीं पे होली सन की नाक से खून बहने लगता है इस नजारे को देख के, और जब लड़कियों की नजर होली सन के ऊपर पड़ती है तो वो उसे देख के ठरकी ठरकी चिल्लाने लगती हैं और अपने आप को इधर उधर छुपाने लगती हैं। साथ ही में पानी के अंदर से पत्थर निकालती हैं और डायरेक्ट होली सन के ऊपर फेंक के मारने लगती हैं। तो होली सन उन्हें बताता है कि उन्हें इतना ज्यादा हैरान होने की जरूरत नहीं है, उसे परमिशन मिली है तो वो भी यहाँ पे कल्टीवेट करने के लिए आया है। जिसके बाद वो लड़की सामने आती है और अपनी बहनों को शांत करते हुए कहती है कि सूजिंग को यहाँ पे परमिशन मिली है, मदर क्वीन ने उसे परमिशन दी है कि वो यहाँ पे आके नहा सकता है। तो फिर वो सभी लड़कियां शांत हो जाती हैं और कहती हैं कि अगर मदर क्वीन ने परमिशन दी है तो फिर हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते हैं। खैर वो लोग खुश हो ही रहे थे कि उसी टाइम पे आसमान से टियान आके सीधा पूल के अंदर गिरता है और सभी लोग हैरान हो जाते हैं। वहीं पे होली सन सूजिंग को ऐसा लगता है कि अब टियान यहाँ पे कस के पेला जाएगा, क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि अगर वो ये बात फैला देगा कि होली इविल सेक्ट यहाँ पे लड़कियों के ऊपर नजर डालने के लिए आया है तो फिर उनकी बेइज्जती बहुत ज्यादा होगी, और वो ऐसा करता भी है। लेकिन लड़कियों का कुछ अलग ही रिएक्शन था।
वो सभी लड़कियां टियान को देख के पागल हो जाती हैं, जिसके बाद उसके ऊपर लिपटते हुए उसे कहने लगती हैं कि अगर वो भी यहाँ पे बात लेने के लिए आया है तो वो लोग उसकी मदद करके उसकी बैक को रब कर सकती हैं। उसी टाइम पे एल्डर किंगलिन टियान के ऊपर हमला कर देती हैं और उससे कहती हैं कि जो भी बात के अंदर बिना परमिशन के घुसेगा वो मारा जाएगा। लेकिन उसी टाइम पे वहाँ पे सेंट आती है, जो कि एल्डर किंगलिन से कहती है कि टियान को यहाँ पे परमिशन मिली हुई है, इसीलिए वो बेशक स्प्रिंग के अंदर एंटर हो सकता है। एल्डर किंगलिन को जैसे ही पता चलता है कि टियान हेवनली डिमोनिक सेक्ट का पैट्रियार्च है तो फिर वो आगे से माफी मांगती है क्योंकि उन्हें कुछ पता ही नहीं था और टियान इन्हें बिना किसी दिक्कत के माफ कर देता है। वहीं पे सोजिंग को काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा था क्योंकि वो भी एक होली सन है और वो भी फ्यूचर के अंदर एक सेक्ट को लीड करने वाला है, लेकिन उसका ट्रीटमेंट टियान जैसे हैंडीमैन से भी बहुत ज्यादा बदतर था। इसके बाद एल्डर उन लोगों से कहती है कि उन्हें परमिशन मिल चुकी है, इसीलिए वो लोग झरने के नीचे बैठ के अपने काम को शुरू कर सकते हैं और कल्टीवेट करें। वहीं पे लड़कियों को जैसे ही पता चलता है कि यहाँ पे ये लोग कल्टीवेट करने के लिए आए हैं तो वो काफी ज्यादा हैरान हो जाती हैं और अपने मन के अंदर सोचती है कि यहाँ पे पिछली बार सींट ने आधे घंटे से सॉरी डेढ़ घंटे से भी ज्यादा देर तक बैठ के कल्टीवेट किया था और पता नहीं दोनों में से कौन अब इस रिकॉर्ड को तोड़ने वाला है। वहीं पे सोजिंग को काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा था कि सभी लड़कियां टियान की ही तारीफ करे जा रही हैं, इसीलिए वो जेलसी में टियान को चैलेंज कर देता है, वो भी इस बात का कि कौन झरने के नीचे बैठ के ज्यादा देर तक कल्टीवेट कर सकता है और अपने मन के अंदर सोचता है कि टियान का कल्टीवेशन काफी ज्यादा कम है, इसीलिए वो इसे एक्सेप्ट करे या ना करे लेकिन वो हारा जरूर जाएगा। वहीं पे सेंट भी टियान से कहती है कि उसे यहाँ पे ट्रेनिंग करने के लिए भेजा गया है, कंपटीशन की कोई भी जरूरत नहीं है, लेकिन टियान इस कंपटीशन के लिए मान जाता है। इसके बाद सोजिंग आगे बढ़ता है और वो झरने के नीचे बैठ के कल्टीवेट करना शुरू करता है और अपने मन के अंदर यही सोचता है कि वो यहाँ पे बैठ के सभी लड़कियों को दिखा देगा कि असली मर्द कौन है। इसके बाद अगला सीन 30 मिनट के बाद का होता है और हम लोग देखते हैं कि सोजिंग की हालत खराब हो जाती है, उसकी बॉडी से खून बहने लगता है और उसके कपड़े भी फट के अलग हो जाते हैं। वह पे टियान ये सब कुछ देख के मुस्कुरा रहा था तो सुमिंग सूजिंग उसे कहता है कि हंसना बंद करो, तुम तो इससे देर में भी पीछे हट जाओगे। इस पे टियान आगे से कहता है कि देखते हैं कि कौन किसको हराने वाला है। जिसके बाद जब टियान झरने के पास पहुंचता है तो फिर उसे पता चल जाता है कि झरना बहुत ज्यादा शक्तिशाली है और उसकी आंखें बाहर आ जाएंगी, इसलिए टियान गॉड रिकॉर्ड को एक्टिवेट कर लेता है तो फिर उसकी बॉडी के चारों तरफ ऑरा आ जाता है जो कि प्रेशर को ऊपर की तरफ ही रोके ले रहा था। टियान हमें बताता है कि शुरुआत में पानी बिल्कुल कोमल कोमल सा रखता है, लेकिन समय के साथ साथ ये बिल्कुल इस तरह से लगने लगता है कि जैसे शरीर के ऊपर कोई पहाड़ आके गिर रहा हो। इसके बाद जब 30 मिनट बीत जाते हैं या फिर बीतने वाले होते हैं तो फिर उसके ऊपर और भी ज्यादा जोर पड़ने लगता है और उसके कंधे थोड़े से हिलने लगते हैं। इसीलिए सूजिंग आगे से कहता है कि देखो वो फील होने वाला है, लेकिन लड़कियों के ऊपर इसका कोई भी असर नहीं होता है और वो टियान के ऊपर अभी भी फिदा होती हैं। इससे सूजिंग हैरान होकर कहता है कि तुम लोगों के ऊपर कोई असर पड़ रहा है या नहीं। इस पे वो लड़कियां सूजिंग की ही बेइज्जती कर देती हैं, ये कहते हुए कि तुम कमजोर हो इसीलिए तुम्हें टियान से जलन हो रही है। वहीं पे हम लोग टियान को देखते हैं और उसका ऑरा और भी ज्यादा बढ़ जाता है और हम लोग देखते हैं कि वो ऑरा धीरे धीरे ऊपर की तरफ बढ़ के उसके झरने के पानी को और भी ज्यादा रोकने लगता है। लेकिन उसी टाइम पे हम लोग देखते हैं कि वहाँ पे एक नई एनर्जी रिलीज होती है जो कि स्पिरिचुअल वेन थी या फिर कोई एनर्जी थी, लेकिन उसके अंदर से म्यूजिक निकल रहा था। इसके बाद टियान हमें बताता है कि ऐसा लगता है कि दाओ टोन कनेक्ट हो गई है ऑरा के साथ, जो कि दाओ ऑफ म्यूजिक है। और क्योंकि यहाँ पे 3000 पाथ्स ऑफ दाओ यानी कि 3000 रास्ते होते हैं दाओ के, तो फिर यहाँ पे 3000 स्पिरिचुअल वेन्स भी होंगी। और अगर टियान उन सभी वेन्स को एक साथ ओपन कर लेता है तो फिर वो ताकतवर हो जाएगा। वहीं पे हम लोग सेंट को देखते हैं जो कि इस बात से हैरान हो जाती है कि टियान ने वहाँ पे म्यूजिक ड्रैगन वेन्स को ओपन कर रहा है, क्योंकि वाटरफॉल बहुत ज्यादा शक्तिशाली है और ऑर्डिनरी पीपल उसे भाई रजिस्ट ही नहीं कर सकते हैं। लेकिन टियान वहाँ पे बड़े आराम से बैठ के स्पिरिचुअल वेन्स को ओपन कर रहा है, वो भी नई नई। ये सभी बातें सुन के सूजिंग और भी ज्यादा हैरान होता है और उसके दिल के ऊपर जोर पड़ता है। इसके बाद वो बेहोश होके वहीं पे नीचे गिर जाता है। जिस पर जो लड़की अभी तक सूजिन के साथ थी उसे सूजिन की चिंता होने लगती है कि कहीं ये मर ना जाए, लेकिन बाकी लड़कियां कहती हैं कि उसे बस दोबारा गुस्सा आया होगा इसीलिए वो बेहोश हो गया है। उसी टाइम पे हम लोग टियान के स्पिरिचुअल वेन्स को देखते हैं जो कि डिस्ट्रॉय हो जाते हैं और वो जुड़ नहीं पाते हैं, क्योंकि वाटरफॉल का जोर और ज्यादा बढ़ चुका है, इसीलिए वो एक एक करके स्पिरिचुअल वेन्स को डिस्ट्रॉय करे दे रहा है। सिस्टम टियान को बताता है कि उसका जो स्पिरिचुअल सी है वो अभी तक पूरी तरीके से म्यूजिक ऑफ दाओ को एब्जॉर्ब नहीं कर पाया है, इसीलिए जो स्पिरिचुअल वेन्स बन रही हैं वो काफी ज्यादा कमजोर हैं। इसीलिए सिस्टम टियान को बताता है कि वो अपने मनपसंद तरीके से कोई गाना बजा सकता है, जिसकी मदद से वो अपनी म्यूजिक की स्पिरिचुअल वेन्स को आसानी के साथ ओपन कर सकता है। तो फिर टियान इस चीज के लिए मान जाता है, जिसके बाद वो सिस्टम से मास्टरी ऑफ दाओ म्यूजिक मांगता है जो कि गॉड्स की तरफ से कोई ब्लेसिंग थी। इसके बाद वो सेंट से उसका गाउकिन मांगती है, यानी कि वही सितार। वहीं पे सेंट गाउकिन देते हुए अपने मन के अंदर सोचती है कि उसे इसकी जरूरत क्यों है जब वो अपनी बॉडी को टेम्पर कर रहा है। इसके बाद टियान के पास सेंट का गाउकिन यानी कि सितार आ जाता है। इसके बाद वो वहाँ पे 3000 रास्ते ऑफ दाओ ऑफ म्यूजिक को एक्टिवेट कर देता है। इसके बाद टियान वहाँ पे सितार को बजाना शुरू करता है, तो फिर उसकी जो टोन थी वो बहुत ज्यादा मधुर थी और वो सभी लड़कियां हैरान होकर कहती हैं कि उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था कि टियान इतने ज्यादा परफेक्शन तरीके से गौकिन को भी बजा पाएगा। वहीं पे गौकिन की आवाज उड़ते उड़ते सीधा आके मदर क्वीन के कानों में भी पड़ती है और उसे ऐसा लगता है कि सेंट अपने गौकिन को बजा रही है जिसका नाम याओजी है, लेकिन उसे इस बात के ऊपर शक होने लगता है कि याओजी का लेवल अभी तक इस लेवल तक नहीं पहुंचा है कि वो इतने परफेक्शन तरीके से अपने गौकिन को बजा सके। इसीलिए वो अपने सभी लोगों को लेती है और उस तरफ जाने लगती है जहाँ से म्यूजिक की आवाज आ रही है। जिसके बाद हम लोग टियान को देख रहे थे और उसे पता चलता है कि उसकी म्यूजिक ऑफ दाओ की स्पिरिचुअल वेन वो तो खुल चुकी है, लेकिन उसे बहुत ज्यादा परेशानी हो रही है और कुछ तो मिसिंग हो रहा है। उसी टाइम पे मदर क्वीन उसके पास आती हैं जो कि टियान से कहती हैं कि ये बड़ी मजेदार बात है कि तुम अपनी बॉडी को टेम्पर करते वक्त अपनी स्पिरिचुअल वेन को भी ओपन कर रहे हो, वो भी गाओकिन को बजाते हुए। टियान मदर क्वीन को देख के वहाँ पे काफी ज्यादा हैरान होता है और मदर क्वीन उसे पूछती है क्या तुम्हें मेरी मदद चाहिए, जिसपे टियान।
शर्माते हुए कहता है कि ये उसका मामला है और उसे अपनी बॉडी को टेम्पर करना है, इसीलिए वो मदर क्वीन को परेशान बिल्कुल भी नहीं करना चाहता है। मदर क्वीन उसे कहती है कि इतनी जल्दी मना मत करो, तुम्हें भी महसूस हो रहा होगा कि तुम्हारी स्पिरिचुअल वेन जो कि खुल चुकी हैं, लेकिन इसके बावजूद वो अभी तक अपने अल्टीमेट पावर तक नहीं पहुँची हैं और उनकी फॉर्म अभी भी अनकम्प्लीट है। जिसके बाद वो टियान से कहती हैं कि मैं तुम्हें अभी बताती हूँ, जिसके बाद वो अपनी बांसुरी निकालती हैं और उसे बजाना शुरू कर देती हैं और वो जैसे ही अपनी बांसुरी को बजाती हैं तो टियान की जो स्पिरिचुअल वेन्स थी वो उबलने लगती हैं और टियान को बहुत ज्यादा स्पिरिचुअल एनर्जी अपने आसपास महसूस होने लगती है। इसके बाद टियान सक्सेसफुली अपनी स्पिरिचुअल वेन्स को ओपन कर लेता है और साथ ही अपनी स्ट्रेंथ को भी काफी ज्यादा बढ़ा लेता है। वहीं पे मदर क्वीन अपने मन के अंदर सोचती हैं कि वो टियान को हल्का सा बस हाथ देना चाहती थी, लेकिन उन्होंने सोचा भी नहीं था कि टियान सच में अपनी स्पिरिचुअल वेन्स को ओपन भी कर लेगा। सिस्टम टियान को बताता है कि उसने मदर क्वीन को सॉक कर दिया है, इसीलिए उसे रिवॉर्ड के तौर पे स्किल कार्ड दिया जाता है जिसका नाम फास्ट एज लाइटनिंग था और ये टियान को लॉन्ग डिस्टेंस शिफ्ट्स को पार करने में मदद करेगा। इसके बाद टियान मदर क्वीन को शुक्रिया कहता है उसकी मदद करने के लिए, जिसपे मदर क्वीन उसे कहती हैं कि अगर हम दोनों एक दूसरे के साथ कोऑपरेट नहीं करेंगे तो फिर ज्यादा बेनिफिट्स कैसे पाएंगे। इसके बाद वो टियान से कहती हैं कि तुमने जो कोक्वीन बताया वो बहुत ज्यादा कमाल का था और उसकी प्यारी मधुर आवाज मेरी बांसुरी तक पहुंची, इसीलिए हम दोनों एक दूसरे के बहुत ज्यादा कैपेबल हैं, इसीलिए हम लोग एक साथ ही क्यों नहीं रहते हैं। जिसपे टियान उनसे कहता है थोड़ा संभल के, मेरे पास बीवी भी है और अगर इस बारे में उसे पता चला तो वो मेरी हड्डियां तोड़ देगी। जिसपे मदर क्वीन टियान से पीछे हट जाती हैं और उससे कहती हैं कि तुम बहुत ज्यादा बोरिंग हो, तुम्हें परेशान करने में कोई भी मजा नहीं आता है, और वो वहां से निकल जाती हैं। जिसके बाद टियान सिस्टम से कहता है कि फिजिक कार्ड इस्तेमाल करो, तो फिर सिस्टम वहाँ पे फिजिक कार्ड इस्तेमाल करता है जिससे उसकी फिजिक और भी ज्यादा शक्तिशाली हो जाती है और वह झरने के नीचे ढाई घंटे ढाई घंटे से भी ज्यादा देर तक बैठता है, जिससे वो सभी लड़कियां बहुत ज्यादा हैरान हो जाती हैं और टियान से इम्प्रेस होकर कहती हैं कि वो इतनी देर से वहाँ पे बैठा हुआ है लेकिन अभी तक उसने अपना काम खत्म नहीं किया, वो मर्दों के बीच में भी मर्द है। उसी टाइम पे सिस्टम टियान को बताता है कि पावरफुल फिजिक कार्ड खुद को तैयार कर रहा है ऑरा को स्पिरिचुअल सी के अंदर रिप्लेस करने के लिए, इसीलिए वो कहता है कि टियान भैया रेडी हो जाओ। जिसके बाद टियान के ऊपर झरना सीधा आके गिरता है और उसके ऊपर बहुत ज्यादा जोर पड़ने लगता है, क्योंकि बिना ऑरा के वो सिर्फ अपनी फिजिकल स्ट्रेंथ के भरोसे ही वाटरफॉल को रजिस्ट कर सकता है और पानी कितना शक्तिशाली है मैंने तुम्हें ये बता ही दिया था। इसीलिए टियान को झटका लगता है और उसकी हालत खराब होने लगती है और क्योंकि टियान की फिजिक इतनी ज्यादा शक्तिशाली नहीं है इसीलिए धीरे धीरे करके उसकी हालत खराब होने लगती है। याओजी मदर क्वीन से पूछती है क्या उन्हें टियान की मदद करनी चाहिए, जिसपे मदर क्वीन आगे से कहती है कि ये टियान का मामला है और वो भी ताकतवर होने के लिए लड़ाई कर रहा है, इसीलिए उन लोगों को यहाँ पे रुक के थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए। वह भी टियान की हालत खराब होने लगती है क्योंकि अब वो और ज्यादा रुक नहीं सकता था, नहीं तो वो बहुत बुरी तरीके से घायल हो जाएगा। उसी टाइम पे सिस्टम उसे बताता है कि रिप्लेसमेंट पूरा हो चुका है और उसके कनेक्शन को होस्ट के साथ स्टैब्लिश कर दिया गया है। इसके बाद हम लोग देखते हैं कि टियान की बॉडी से बहुत ज्यादा एनर्जी रिलीज होती है और वो सक्सेसफुली ब्रेक थ्रू कर जाता है और साथ ही में उसकी फिजिक भी बहुत ज्यादा इंप्रूव हो जाती है। और टियान ने यहाँ पे एक साथ तीन काम पूरे कर लिए हैं, अपनी फिजिक को स्ट्रॉन्ग कर लिया और भी ज्यादा कई सारे स्पिरिचुअल वीन्स को भी ओपन कर लिया और साथ ही में ब्रेक थ्रू भी कर लिया। एक तीर से तीन शिकार कर लिए हैं टियान ने यहाँ पे। वहीं पे वो सभी लड़कियाँ टियान को देख के काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाती हैं। वहीं पे जब सूजिन को होश आता है, तब वो उन लोगों से पूछता है कि वो कितने टाइम तक टिका रहा। तो लड़कियाँ उसे बताती हैं पाँच घंटे तक। पाँच घंटे सुनने के बाद उसका दिमाग खराब हो जाता है और उसका दाव हॉट पूरी तरीके से टूट जाता है और वो बौखला जाता है और उन लोगों से कहता है कि तुम लोग झूठ बोल रहे हो, वो कभी भी मुझसे जीत नहीं सकता है। जिसके बाद वो दुनिया में नंबर वन है, ये सभी चिल्लाते हुए वहाँ से भाग जाता है। याओजी मदर क्वीन से पूछती है कि उसे क्या हुआ। इसमें मदर क्वीन उसे बताती है कि उसने अपना दाव हार्ट पूरी तरीके से खो दिया है। शायद से वो अपनी कल्टीवेशन को भी खो सकता है, किसी को बुला लो उसके सेक्ट में वापस भिजवाने के लिए। वहीं पे लड़कियाँ आँखें बंद करती हैं, लेकिन झीरी से झांकते हुए कहती हैं कि टियान नंगा है। वहीं पे हम लोग टियान को देखते हैं जिसके कपड़े फट चुके थे और वो पानी के अंदर अपनी गिलहरी छुपाए बैठा हुआ था और वो उन लोगों से कहता है कि ये मैं करना नहीं चाहता था, गलती से हो गया। जिसपे मदर क्वीन उसे कहती है, कोई बात नहीं है, हम लोग इस बारे में कभी भी बात नहीं करेंगे, लेकिन मैं ये बात पक्का से कहती हूँ कि वो किंग बड़ी किस्मत वाली है। वहीं पे हम लोग टियान की बॉडी को देखते हैं कि उसकी बॉडी से स्पिरिचुअल एनर्जी रिलीज़ हो रही थी और बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल एनर्जी रिलीज़ होने की वजह से वहाँ का पानी और से भर जाता है। जाओजी ये देख के काफ़ी ज़्यादा हैरान होती है क्योंकि उसने ये पहली बार देखा था कि किसी पर्सन से निकलता हुआ और पानी को भी भर सकता है। टियान लोगों से कहता है कि ये ज़रूर उसके थंडर टेलीविज़न और इमोर्टल म्यूज़िक की वजह से हो रहा होगा कि ये पानी उसके और से भर चुका है। वहीं पे याओजी शर्माते हुए मदर क्वीन से पूछती है क्या वो लोग अभी भी इमोर्टल स्प्रिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसपे मदर क्वीन उनसे कहती है कोई भी बुरा नहीं है, वो लोग बेशक कर सकते हैं। जिसके बाद वो सभी लड़कियाँ खुशी के मारे पानी के अंदर कूद जाती हैं और पानी से नहाने लगती हैं। फ्री का ऑरा जो मिल रहा है, वह पे टियान खुश होते हुए अपने मन के अंदर सोचता है कि ये ऑरा मुझसे निकला है। तो फिर दूसरे शब्दों में मैं ये कहूँगा कि ये लोग मेरे बाथ वाटर का इस्तेमाल कर रहे हैं कल्टीवेट करने के लिए। वहीं पे वो सभी लड़कियाँ टियान के ही गुण गाए जा रही थी और कहती हैं टियान का ऑरा बहुत ज़्यादा कमाल का है, पैट्रियाज बहुत ज़्यादा कमाल के हैं और टियान उन सभी की तारीफें सुन के बस मुस्कुराया जा रहा था। वहीं पे कुछ लड़कियाँ ऑरा की वजह से ब्रेक थ्रू भी कर जाती हैं और वो खुशी के मारे टियान से चिपक के उसे शुक्रिया कहती हैं। वहीं पे टियान भी उनसे कहता है कोई बात नहीं है और सिस्टम उसे बताता है कि फेथ एनर्जी एब्जॉर्प्शन एक एक पॉइंट करके बढ़ रहा है और कुछ ही देर में उसका करंट स्टोरेज सौ के करीब हो जाता है, यानी कि डिब्बा भर चुका है। इसलिए टियान वहाँ से तुरंत भाग लेता है और उन लोगों से कहता है कि तुम लोग कल्टीवेट करो, मुझे यहाँ से जाना पड़ेगा। जिसके बाद वो अपने कपड़े बदलता है और मदर क्वीन से कहता है कि उसे यहाँ से तुरंत निकलना पड़ेगा। लेकिन मदर क्वीन उसे मना करती है, ये कहते हुए कि यहाँ के रास्ते बहुत ज़्यादा खतरनाक हैं और वैसे भी डीमन बीस्ट रुइन रात के टाइम पे ही खुल जाती है, इसीलिए उस रास्ते से जाना सेफ़ नहीं होगा। लेकिन टियान कहता है कि उसे जाना ही पड़ेगा, कुछ ज़रूरी काम आया है। वहीं पे मदर क्वीन दोबारा टियान के ऊपर लाइन मारते हुए कहती है कि तुम अपने स्पिरिचुअल ऑरा के साथ पूरे बाथ स्प्रिंग को ही फुल कर सकते हो, अब तो मुझे और भी ज़्यादा मज़ा आने लगा है। वहीं पे टियान तुरंत वहाँ से खिसक लेता है, ये सोचते हुए कि ये पक्का मेरा पीछा नहीं छोड़ेगी।
जिसके बाद हम लोग टियान को देखते हैं, जहाँ पे टियान निकलने वाला था तो मदर क्वीन उसे दोबारा रोकने के लिए कहती हैं कि उसकी डिसाइपल उसके जाने से बहुत ज़्यादा नाखुश हैं। टियान आगे से कहता है कि मेरे को जाना ही पड़ेगा, मेरी वाइफ मेरा इंतज़ार कर रही होगी। वह फिर टियान अपने मन के अंदर सोचता है कि अगर मैं यहाँ से आज नहीं निकला तो फिर मैं अपने आप को रोक नहीं पाऊँगा। वह फिर हम लोग देखते हैं कि रात के टाइम में जब टियान सो रहा था, तब कुछ डिसाइपल उसके पास आई थी और वो टियान से किसी बारे में बात करना चाहती थी और वो मैटर असल में टियान के साथ लाइफ के बारे में डिस्कस करना था कि वो लड़कियाँ टियान के साथ रहना चाहती हैं। वहीं पे वो तीनों डिसाइपल टियान को देखते हुए उससे कहती हैं कि जब तुम अकेले जाना तो सावधान रहना, कहीं तुम्हारे साथ कुछ बुरा ना हो जाए। जिसपे टियान अपने हंस के ऊपर बैठता है और कहता है कि धन्यवाद तुम्हारी दुआओं के लिए, अब तो और भी ज़्यादा संभल के जाऊँगा। जिसके बाद टियान हंस पे उड़ते हुए जा रहा था और मैप को देख रहा था कि उसे कितना टाइम लगेगा हेवनली डिमोनिक सेक्ट तक पहुँचने के लिए। वह पे टियान अपने सॉलिफाइड रियलम को देखते हुए कहता है कि वो इसके साथ अपनी वाइफ को और भी ज़्यादा सरप्राइज़ कर देगा। उसी टाइम पे सिस्टम टियान को बताता है कि दो लोगों ने उसके ऊपर एक साथ अटैक किया है और वो दोनों ही इमॉर्टल एम्परर रियलम पे हैं, जिससे टियान काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है क्योंकि ये शायद हाईएस्ट रियलम है। और उसी टाइम पे हम लोग देखते हैं कि एक तड़कता भड़कता अटैक टियान की तरफ़ ही आ रहा था और टियान अपने मन के अंदर सोचता है कि अगर ये लगा तो सीधा स्वर्ग पहुंचूँगा। जिसके बाद जब टियान उस अटैक को सामने आते हुए देखता है तब वो सिस्टम से रिक्वेस्ट करता है कि वो fast as lightning skill card का यूज़ करे और वो जैसे ही स्किल कार्ड का यूज़ करता है तो फिर टियान जब अटैक लगने वाला होता है तो वहाँ से खट्ट से गायब हो जाता है और वो अटैक को डॉच कर लेता है। हमें पता चलता है कि ये अटैक करने वाले यही दो फुद्दू थे जिन्होंने पहले भी वोकिंग और टियान के ऊपर अटैक करने की कोशिश की है और मैं इनके नाम भूल गया हूँ, सॉरी। सफ़ेद बालों वाला बुढ़ा कहता है कि मैंने उसके ऊपर पूरी ताकत से अटैक किया था, लेकिन उसके ऊपर कोई असर ही नहीं हुआ और वो वहाँ से गायब हो गया है। जिसपे भूरे बालों वाला बुढ़ा कहता है कि उसके पास कोई ना कोई ट्रिक होगी, लेकिन उसकी स्ट्रेंथ के हिसाब से वो वहाँ से ज़्यादा दूर नहीं गया होगा। जिसके बाद वो आगे से ब्लड ट्रीस स्किल का इस्तेमाल करता है तो फिर उसे पता चल जाता है कि टियान किस तरफ़ भागा है और वो उसी ट्रीस यानी कि निशान का पीछा करते हुए टियान के पीछे जाने लगता है। वहीं पे हम लोग टियान को देखते हैं जो कि काफ़ी दूर आ चुका था कार्ड की वजह से और वो अपने मन के अंदर सोचता है कि मेरा सामना तो इमोर्टल रियलम के कल्टीवेटर से हो गया, जो कि मुझे मारने के लिए एक दूसरे से हाथ मिला लिए। आखिर ये भड़वे हैं कौन? इसके बाद टियान दोबारा स्किल कार्ड को यूज़ करता है जो कि फास्ट एज लाइटनिंग है और ये टियान इसका इस्तेमाल सिर्फ़ तीन बार कर सकता था। अब उसके पास सिर्फ़ दो ही बार बचे हैं मौका इस्तेमाल करने का। उसी टाइम पे सिस्टम टियान को ये भी बताता है कि दो इमोर्टल कल्टीवेटर अभी भी उसके पीछे पड़े हुए हैं और वो लगातार उसकी तरफ़ आगे बढ़ ही रहे हैं। टियान को समझ में आ जाता है कि उनकी स्पीड बहुत ज़्यादा है और वो आसानी के साथ उनसे पीछा नहीं छुड़ा सकता है। और वहीं पे टियान का हंस इतना ज़्यादा शक्तिशाली नहीं था, वो सिर्फ़ सेलेस्टियल रियलम पे था। इसीलिए अगर वो अपनी पूरी ताकत के साथ भी भागने की कोशिश करता है तो वो लोग उनसे पीछा नहीं छुड़वा सकते हैं, वो उन्हें पकड़ ही लेंगे। इसीलिए टियान सोच ही रहा था कि उसे सोच समझ के फैसला करना चाहिए कि उसी टाइम पे टियान पकड़ा जाता है। और सफ़ेद बालों वाला बुढ़ा टियान से कहता है कि तुम बच के कहाँ पे जाओगे। वह फिर टियान के पीछे वही बुढ़ा आता है जिसको हमने पहले भी देखा था, जो कि सफ़ेद बालों वाले बुढ़े से कहता है हेवनली वर्ल्ड उसे डिस्ट्रॉय कर दो। हेवनली वर्ल्ड उसी सेक्ट का लीडर या फिर कोई मालिक वालिक है या फिर फादर है, जिसके दोनों होली सन को टियान ने पेला था, एक अपनी शादी के दौरान और दूसरा अभी जहाँ पे झरने का पानी गिर रहा था, जिसका दाव हार्ट टूट चुका था। शायद इसीलिए हेवनली वर्ल्ड ने पुराने बुढ़े के साथ हाथ मिला लिया है। इसके बाद वो दोनों दोबारा अपनी टेक्निक का इस्तेमाल करने लगते हैं और टियान के ऊपर बहुत ज्यादा जोर पड़ने लगता है। टियान अपने मन के अंदर सोचता है कि अब वो यहाँ पे ज्यादा देर तक नहीं रुक सकता है और उसकी मेरिडियंस भी पूरी तरीके से डैमेज हो सकती हैं। जिसके बाद हेवनली वर्ल्ड टियान के ऊपर एक भारी भरकम अटैक करते हैं, जो कि टियान के ऊपर लगता है और टियान बहुत ज्यादा घायल हो जाता है, जिससे टियान और उसका हंस दोनों भाई नीचे गिरने लगते हैं। टियान अपने मन के अंदर सोचता है कि उन्हें फुद्दू बनाने का सबसे अच्छा तरीका यही रहेगा कि मैं मरने का नाटक करूं, जब उन्हें लगेगा वो लोग सक्सेसफुल हो गए हैं तब मैं यहाँ से खिसक लूंगा। इसके बाद टियान नीचे जाके धड़ाम से गिरता है। वहीं पे दोनों बुड्ढों को लगता है कि उन्होंने टियान को सक्सेसफुली मार दिया है, लेकिन जब नीचे की तरफ से धुआं हटता है तो फिर उन्हें वहाँ पे सिर्फ पत्थर ही दिखाई देते हैं। टियान तब तक दोबारा अपने कार्ड का इस्तेमाल करके हंस को लेके वहाँ से भाग चुका था। साथ ही में टियान एक पिल का भी इस्तेमाल कर लेता है जो कि उसकी मेरिडियंस को डैमेज लगने से बचाता रहेगा। इसके बाद टियान उस पिल को खा लेता है और अपने मन के अंदर सोचता है कि बस एक बार मौका मिलने दो, फिर मैं तुम दोनों को बताऊंगा कि असली दर्द क्या होता है। इसके बाद टियान दोबारा अपने लास्ट स्किल कार्ड का यूज करता है और तेजी के साथ वहां से भागने लगता है। लेकिन वहीं पे हम लोग उन दोनों को देखते हैं जो कि अभी भी उसका पीछा कर रहे थे। वहीं पे जहाँ से वो लोग गुजर रहे थे, नीचे के लोग अपने मन के अंदर सोचते हैं कि दो इमॉर्टल एम्परर्स कल्टीवेटर उसका पीछा कर रहे हैं और उसे मारने के लिए एक साथ हाथ मिला लिया, पता नहीं वो बंदा कौन होगा। लेकिन इसका कोई भी फायदा नहीं होता है और वो लोग जल्दी ही आगे बढ़ के टियान को पकड़ लेते हैं। जिसके बाद वो दोनों टियान से कहते हैं कि अब बच के कहाँ पे भाग सकोगे। टियान आगे से कहता है कि अगर मरना तय ही है तो फिर आखिरकार मैं तुम लोगों की थोड़ी सी चमड़ी खींच के बाहर क्यों नहीं निकाल लेता हूँ। जिसके बाद वो सिस्टम से कहता है कि फेथ की पावर को एक्टिवेट करो। जिसके बाद टियान वहाँ पे फेथ की पावर को अनलॉक करता है और उसका इस्तेमाल करते हुए हेवनली वर्ल्ड के ऊपर एक जोरदार अटैक करता है। लेकिन टियान के अटैक का असर हेवनली वर्ल्ड के ऊपर बिल्कुल भी नहीं होता है और वो इससे बहुत ज्यादा गुस्सा होता आता है। जिसके बाद वो आगे से अपनी एक technique blood shadow ghost claw का इस्तेमाल करते हुए टियान के ऊपर हमला करता है। टियान को समझ में आ जाता है कि ये उसका अंत होने वाला है, लेकिन उसी टाइम पे टियान का हंस जो कि वोकिंग ने उसे दिया था वो टियान को बचाने के लिए हिलता है और टियान को नीचे गिरा देता है, जिसे वो अटैक जाके सीधा उस हंस के ऊपर पड़ता है और वो हंस वहीं पे डिस्ट्रॉय हो जाता है और मारा जाता है। इससे टियान को बहुत बड़ा झटका लगता है और उसे हंस के लिए बहुत ज्यादा दुख होने लगता है। वो दोनों बुढ़े कहते हैं कि ये बीस्ट की लॉयल्टी होती है जो अपने मास्टर को आखिर तक बचा के रखता है। जिसके बाद वो दोनों टियान से कहते हैं कि अब तुम्हें हमसे कौन बचाएगा। वहीं पे टियान को काफी ज्यादा गुस्सा आ रहा था क्योंकि वोकिंग ने उसे ये हंस गिफ्ट दिया था और उसकी लॉयल्टी अलग ही लेवल पे थी। इसलिए टियान उन दोनों से कहता है कि अब उन्हें मरना पड़ेगा और वो उन दोनों को मार के ही रहेगा। हालांकि उन दोनों के ऊपर इसका कोई भी असर नहीं पड़ता है और वो उससे कहते हैं कि तू अकेला क्या ही उखाड़ लेगा। उसी टाइम पे वोकिंग टियान के पीछे से स्पेस को ब्रेक करते हुए आती है और उन दोनों से कहती है कि अगर टियान ने कहा है उन्हें मरना है तो फिर उन दोनों को मरना ही पड़ेगा।
जिसके बाद पहले वाला बुड्ढा हेवनली वर्ल्ड से कहता है कि जाओ और जाके जल्दी से उसके ऊपर अटैक करो, इससे पहले कि वो किंग यहाँ पे चली आए। हेवनली वर्ल्ड जब हमला करने के लिए आगे बढ़ी रहा था तो फिर उसे अचानक से पता चलता है कि वो हिल नहीं सकता है, क्योंकि वहाँ पे मदर क्वीन आ चुकी थी जो कि अपनी फ्लूइड यानी कि बांसुरी का इस्तेमाल करते हुए उन दोनों को वहीं पे रोक देती है। मदर क्वीन उन दोनों से कहती है कि दो इमॉर्टल एम्परर कल्टीवेटर यहाँ पे एक छोटे से बच्चे को मारने के लिए एक साथ मिल चुके हैं, कितनी घिनौनी बात है। तुम दोनों की चमड़ी कुछ ज्यादा ही मोटी हो चुकी है और इसका खिंचाव बहुत ज्यादा जरूरी है। वहीं पे अब वो दोनों खून के आंसू रोने वाले थे क्योंकि वो किंग और मदर क्वीन दोनों ही गॉड रियलम के हैं। वहीं पे वो किंग जब वहाँ पे पहुंचती है तब वो टियान को बहुत ज्यादा सदमे में देखती है। टियान उसे बताता है कि जो हंस उसने उसे गिफ्ट दिया था वो उसे बचाते हुए मारा जा चुका है। इससे वो किंग को भी काफी ज्यादा गुस्सा आता है और वो तेजी के साथ उन दोनों की हड्डियां खींचने के लिए आगे बढ़ने लगती है। लेकिन टियान वो किंग को रोक लेता है और उसे कहता है कि उन दोनों को मारना तो पड़ेगा ही, लेकिन उन दोनों को मैं अपने हाथों से मारूंगा। लेकिन वो किंग टियान से कहती है कि वो जहाँ पे है उसे वहीं पे रुकना चाहिए, उसे जल्दबाजी में बर्ताव करने की जरूरत नहीं है। लेकिन टियान वोकिंग से कहता है कि वो उन दोनों को अपने हाथों से ही मारेगा। वहीं पे टियान कुछ ज्यादा ही जोर लगा रहा था तो सिस्टम टियान को बताता है कि अगर वो इसी तरीके से अपनी बॉडी को फोर्स करता रहेगा तो वो अपनी सारी कल्टीवेशन को बर्बाद कर लेगा और सिस्टम भी उसकी मदद नहीं कर पाएगा उसे रिकवर करने में। लेकिन टियान को कोई फर्क नहीं पड़ता था और वो काफी ज्यादा गुस्से में कहता रहता है कि हंस ने उसकी जान बचाने के लिए खुद को कुर्बान कर दिया, इसीलिए वो वहाँ पे पीछे नहीं हटेगा। जिसपे सिस्टम भी शौक होकर टियान से कहता है कि टियान की इस खतरनाक इच्छा की वजह से सिस्टम भी शौक हो गया है और सिस्टम उसे रिवॉर्ड के तौर पे पांच मिनट के लिए heavenly great emperor phantom card देता है और ये एक तरह से स्पिरिचुअल बॉडी या फिर समन बॉडी थी। जिसके बाद टियान वहाँ पे फैंटम को समन करता है तो वो सभी लोग उस फैंटम को देख के बहुत ज्यादा हैरान हो जाते हैं क्योंकि उसकी ताकत बहुत ज्यादा थी। वहीं पे वोकिंग दोबारा हैरान हो जाती है क्योंकि टियान ने यहाँ पे दोबारा इस तरह के फैंटम को समन किया था और उसे लगने लगता है कि टियान का कनेक्शन बहुत सारे मल्टीपल ग्रेट एम्परर्स के साथ का है जो उसे सपोर्ट करते हैं, लेकिन अगर ऐसा कुछ है तो फिर वोकिंग को अब तक पता चल जाना चाहिए था। वहीं पे हेवनली वर्ल्ड आगे से हैरान होकर कहता है कि तुमने तो बताया था कि ये सिर्फ स्पिरिचुअल रियलम पे है, तो फिर ये यहाँ पे ग्रेट एम्परर फैंटम को कैसे समन कर सकता है। वहीं पे टियान उन लोगों की तरफ आगे बढ़ते हुए कहता है कि अब तो ना बचोगे, जिसके बाद वो फैंटम का इस्तेमाल करते हुए उन दोनों के ऊपर हमला कर देता है। वहीं पे हेवनली वॉल्ट पहले वाले बुढ़े को बचाने के लिए सामने आ जाते हैं और उसे कहते हैं कि यहाँ से भाग लो, जिसपे पहले वाला बुढ़ा वहाँ से तुरंत भाग लेता है, लेकिन हेवनली वॉल्ट उस अटैक से बच नहीं पाते हैं और उन्हें बहुत बड़ा झटका लगता है, जिसके के साथ वो हमेशा के लिए मारे जाते हैं। वहीं पे टियान पहले वाले बुढ़े से कहता है कि भाग रहे हो लेकिन भाग नहीं पाओगे, जिसके बाद वो फैंटम को एक ड्रैगन के अंदर चेंज कर देता है और पहले वाले बुढ़े के ऊपर अटैक करता है। ड्रैगन तेजी के साथ आगे बढ़ता है और भागते हुए ही पहले वाले बुढ़े के ऊपर अटैक करके उसे दबा लेता है, जिससे जो स्पिरिचुअल दांत थे वो उसके शरीर के आर पार हो जाते हैं और उसकी बॉडी वहीं पे डिस्ट्रॉय हो जाती है। वहीं पे मदर क्वीन और वो किंग इस स्ट्रॉन्ग मूव को देख के बहुत ज्यादा हैरान हो गए थे, लेकिन हम लोग देखते हैं कि पहले वाला बुढ़ा अपनी स्पिरिट को ऑरा के अंदर चेंज करता है और वहाँ से जान बचाते हुए भागने लगता है। वहीं पे वोकिंग पहले वाले के ऊपर अटैक करके उसे मार देती है और मदर क्वीन दूसरे वाले के ऊपर अटैक करके उसे भी। लेकिन जो तीसरा बचा था वो वहाँ से भाग रहा था और अपने मन के अंदर सोचता है कि बस एक बार जान बच जाए भगवान, दोबारा कभी भी इनसे पंगा नहीं लूँगा, बस खुशी खुशी खेती बाड़ी करके अपना जीवन यापन करूँगा। लेकिन उसी टाइम पे टियान अपने हाथों के अंदर एनर्जी को इस्तेमाल करता है और उसे एक उंगली से बुढ़े की तरफ़ फेंक के मारता है, जिससे वो एनर्जी सीधा जाके बुढ़े को लगती है और वो वाला हिस्सा भी वहीं पे डिस्ट्रॉय हो जाता है। इसके बाद टियान का फैंटम वहाँ से डिसअपियर होने वाला था, लेकिन टियान खुद के ऊपर ज़ोर देते हुए उसे दोबारा कंट्रोल करता है। जिसके बाद वो अपना एक हाथ पहाड़ के ऊपर मारता है, जिससे कुछ पत्थर नीचे गिरते हैं। जिसके बाद टियान नीचे गड्ढा खोदता है और उस हंस की बॉडी को वहीं पे दफन कर देता है। बेसिकली टियान उस हंस को पूरी इज़्ज़त दे रहा था और पूरी इज़्ज़त के साथ उसे रेस्ट इन पीस करके उसकी कब्र वहीं पे बना देता है। वहीं पे मदर क्वीन इस बात से काफ़ी ज़्यादा हैरान होती है, क्योंकि उन्होंने कभी सोचा नहीं था कि टियान एक हंस के लिए इतनी ज़्यादा दरिया दिली दिखाएगा। हालाँकि वो इतना भी ज़्यादा बुरा नहीं था, लेकिन उसके लिए एक माउंटेन को कब्र की तरह इस्तेमाल करना बहुत बड़ी बात है। वहीं पे वो किंग अपने मन के अंदर सोचती है कि जो लोग अपने दिल के अंदर हमेशा दरिया दिली रखते हैं, वो कल्टीवेशन के रास्ते में हमेशा दूर तक जाते हैं और उसे काफ़ी ज़्यादा खुशी होती है कि उसने सही इंसान को चुना है। उसी टाइम पे उसे दिखाई देता है कि टियान दोबारा बेहोश होने वाला है तो वो जल्दी से आगे बढ़ के टियान को पकड़ लेती है। जिसके बाद वुकिंग को टियान की चिंता होने लगती है क्योंकि वो बहुत बुरी तरीके से घायल हो गया था। मदर क्वीन वुकिंग से कहती है कि उसे पत्थर के ऊपर रख दो। मेरी भले ही फाइटिंग स्किल इतनी ज़्यादा अच्छी ना हो, लेकिन मेडिकल स्किल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छी हैं। जिसके बाद वो अपनी बांसुरी को बजाते हुए टियान की बॉडी को हील करने लगती हैं और वो वोकिंग को बताती है कि वो कई सारे फ्लूइड्स बजाती हैं, लेकिन उनमें से ये वाली सबसे ज़्यादा बेहतर रहती है लाइफ को ठीक करने के लिए। और वो जैसे जैसे अपनी बांसुरी को बजाते जाती हैं तो फिर टियान की बॉडी हील होने लगती है। लेकिन कुछ टाइम पे जाके मदर क्वीन रुक जाती है। वोकिंग पूछती है कि क्यों रुक गई तो वो बताती है कि उन्हें बाहरी चोटों को तो ठीक कर दिया है, लेकिन अंदर वाली चोटें उन्हें ठीक करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है और वो टियान की बॉडी को पूरी तरीके से अंदर से ठीक नहीं कर सकती हैं। वहीं पे वोकिंग को कोई ना कोई तरीका तो ढूंढना ही था टियान को क्योर करने के लिए और वो यहाँ से अपने सेक्ट ट्रेवल करके नहीं जा सकती है। इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा और शायद से देर भी हो सकती है। मदर क्वीन वोकिंग से कहती है कि उनके पास एक तरीका है जिसकी मदद से वो लोग टियान को ठीक कर सकते हैं। मदर क्वीन वोकिंग को बताती है कि उसने जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एलजीआर मांगा था और उन लोगों ने वादा किया था कि वो एलजीआर दो महीनों के अंदर उसके पास पहुँचा दिया जाएगा। अगर वो लोग उस एलजीआर को टियान को दे देते हैं तो फिर शायद से टियान ठीक हो सकता है, जिसके लिए वोकिंग मान जाती है। वो भी बिल्कुल जल्दी इस बात को देख के मदर क्वीन काफ़ी ज़्यादा हैरान होती हैं और वो वोकिंग को बताती हैं कि उसने दो महीनों तक इंतज़ार किया था उस एलजीआर के लिए और उसे भी काफ़ी अच्छे से पता है कि अगर वो उसका इस्तेमाल करके ब्रेक थ्रू करती है तो वो काफ़ी आसानी के साथ गॉड रियलम पे जा सकती है। लेकिन वोकिंग अपनी बात पे अड़ी रहती है कि वो एलजीआर टियान को ही दे दो, क्योंकि वो टियान की लाइफ के साथ कोई भी खिलवाड़ नहीं कर सकती है। इसके लिए मदर क्वीन मांग जाती है और वो कहती है कि चलो मेरे साथ याओची क्लैन चलो।
जिसके बाद हम लोग देखते हैं कि वो लोग टियान को फिर से क्लैन के अंदर ले आते हैं और उसे एक बड़े से ड्रम के अंदर डाल देते हैं। वहीं पे सेंट आती है जो कि टियान के लिए एलजीआर लेके आई थी। वहीं पे वो किंग मदर क्वीन से पूछती है कि उन्हें पक्का यकीन है कि ये एलजीआर टियान की चोटों को ठीक कर पाएगा, जिसपे मदर क्वीन आगे से कहते हैं कि भले ही ये बहुत बुरी तरीके से घायल है, लेकिन इसका स्पिरिचुअल when और स्पिरिचुअल से वो पूरी तरीके से ठीक है, जो कि काफी हैरानी की बात है। इसलिए मदर क्वीन को पूरा यकीन है कि वो लोग टियान को क्योर कर सकते हैं। टियान जैसे ही उस एलजीआर को पानी के जरिए एब्जॉर्ब करना शुरू करता है तो फिर उसकी बॉडी के अंदर उथल पुथल होने लगती है। ये देखिए वो किंग मदर क्वीन से पूछती है कि तुमने तो कहा था कि ये ठीक कर देगा, जिसमें मदर क्वीन वो किंग से कहती है कि ये ठीक तो कर रहा है, लेकिन ये एलजीआर पूरी तरीके से कंप्लीट नहीं हुआ था, इसीलिए इसके कुछ साइड इफेक्ट भी हैं, जैसे कि काम वासना को बढ़ा देना, बेसिकली हवस। ये सुन के वो किंग काफी हैरान होती है और शर्माने लगती है। वो किंग क्वीन मदर से पूछती है कि इसे कैसे ठीक करना है, जिसपे क्वीन मदर उसे कहती है कि वो तो उसकी पत्नी है, उसे तो पता ही होगा कि काम वासना को कैसे खत्म किया जाता है। लेकिन वुकिंग को आगे से शर्म आने लगती है और वो काफी ज्यादा घबराने लगती है। तो फिर क्वीन मदर उसे छेड़ते हुए कहती है कि तुम्हारी शादी हो गई और अभी तक तुमने हनीमून भी नहीं बनाया, अगर तुम्हें इतनी ज्यादा दिक्कत हो रही है तो फिर तुम मुझसे कोई डिसाइपल क्यों नहीं ले लेती हो, याओजी कैसी रहेगी। जिसपे वुकिंग को समझ में आ जाता है कि अगर उसने कदम आगे नहीं बढ़ाया तो वो फंस सकती है। जिसके बाद वो क्वीन मदर और सभी लोगों को बाहर जाने को कहती है, जिसपे वो दोनों बाहर चले जाते हैं और वुकिंग को ऑल द बेस्ट कहते हैं एंजॉय करने के लिए। जिसके बाद वुकिंग पानी के अंदर जाते हुए कहती है कि सारी सिचुएशन हमेशा तुम्हारे फायदे में ही बदल जाती हैं, खैर क्या ही फर्क पड़ता है, अब मैं तुम्हें मरते हुए थोड़ी ना देख सकती हूँ। जिसके बाद हमें सेंसरशिप का एक बहुत बड़ा पर्दा दिखाया जाता है जो कि नीचे से ऊपर की तरफ जाता है और उनके सिर्फ चेहरे दिखा जाता है। अब देखो मैंने इसमें कोई सेंसरशिप नहीं डाली है, आई आल्सो हेट सेंसरशिप तुम्हारी तरह। अगले सीन में हम लोग टियान को देखते हैं जहाँ पे उसे सपना आता है और लोग उसे उठने को कह रहे थे कि उठ जा उठ जा, तो फिर टियान चौंक के उठ जाता है और चिल्लाते हुए कहता है कौन है जो मुझे बुला रहा है। इसके बाद टियान को पता चलता है कि वो बस ये सपना देख रहा था। खैर उठने के बाद उसकी बॉडी बहुत ज्यादा दर्द करने लगती है, खासकर उसके कमर का एरिया जहाँ पे एक तगड़ा अटैक पड़ा था। साथ ही में उसे गर्दन के ऊपर चुम्बन के निशान दिखाई देते हैं। खैर इसके बाद टियान को रात के काम वासना के बारे में याद आता है, जहाँ पे वुकिंग ने उसे बचाने के लिए कौन कौन से कांड किए थे। उसी टाइम पे टियान की नजर जब उसके हाथ के ऊपर पड़ती है तो फिर वहाँ पे कुछ मेडिकल पावर बच गई थी। सिस्टम उसे बताता है कि वो इसका इस्तेमाल करके अपनी बॉडी के अंदर इसे एब्जॉर्ब कर सकता है। टियान अपने मन के अंदर सोचता है कि मेडिकल पावर ऑफ योची एल्जियर वो बहुत ज्यादा शक्तिशाली है, यहाँ तक कि उसके स्पिरिचुअल सी के अंदर भी जितना ऑरा है इसके बराबर नहीं है और टियान इस ऑरा की मदद से आसानी के साथ ब्रेक थ्रू कर सकता है।
इसके बाद टियान कल्टीवेट करने के लिए बैठ जाता है और कल्टीवेट करने लगता है। इसके बाद हम लोग मदर क्वीन और वुकिंग को देखते हैं, जहाँ पे मदर क्वीन वुकिंग को आगाह करती है कि जो दो लोग टियान के पीछे पड़े हुए थे वो पक्का मारे गए होंगे और इसके बारे में पक्का पूरे हेवनली स्पिरिट डोमेन को पता चल चुका होगा। जिसपे वुकिंग क्वीन मदर को बताती है कि वो लोग पहले से ही उनके ऊपर नजर रखे हुए हैं, लेकिन अगर वो लोग टियान की तरफ करने का कुछ भी सोचते हैं तो वुकिंग उन्हें भाई जल्द से उखाड़ के फेंक देगी। और रही बात राइटियस पाथ वाले लोगों की, तो वुकिंग उनके साथ अकेले ही निपट सकती है। जिसपे मदर क्वीन वुकिंग से कहती है कि तुम तो अपने पति को कुछ ज्यादा ही स्ट्रांगली तरीके से प्रोटेक्ट करती हो, अगर इस बारे में अफवाह उड़ने लगे तो कई सारे लड़कों के दिल टूट जाएंगे, लेकिन ये सब बातें छोड़ो, तुमने मेरे कपड़े क्यों पहने हुए हैं। जिसपे वुकिंग बताने से मना कर देती है और अपने मन के अंदर सोचती है कि मैं इसे ये थोड़ी ना बता सकती हूँ कि कल रात धूम मचाते वक्त टियान ने मेरे सारे कपड़े फाड़ दिए थे। खैर उसी टाइम पे उन्हें घर के अंदर से बहुत ज्यादा स्पिरिचुअल एनर्जी निकलते हुए दिखाई देती है। मदर क्वीन वुकिंग से कहती है कि तुम्हारा पति तो कल मरने के हालातों में पड़ा हुआ था, वो अचानक से उठ के कल्टीवेट कैसे करने लगा। उसी टाइम पे हम लोग टियान को देखते हैं जो ब्रेक थ्रू करता है तो फिर छत को फाड़ते हुए उसकी एनर्जी निकलती है, जिससे वो दोनों ही हैरान होकर कहती हैं कि वो कल्टीवेट नहीं ब्रेक थ्रू कर रहा है, लेकिन इतने कम टाइम के अंदर वो इतनी जल्दी जल्दी ब्रेक थ्रू कर कैसे पा रहा है। वहीं पे हम लोग टियान को देखते हैं जो कि स्टार स्पिरिचुअल रियलम से कल्टीवेट करते करते स्टार अर्थ किंग रियलम पे आ जाता है। साथ ही में उसने मदर क्वीन को शॉक कर दिया था तो फिर सिस्टम उसे हेवनली साउंड स्लैशर नाम की एक टेक्निक भी दे देता है। जिसके बाद टियान की ब्रेक थ्रू कंप्लीट हो जाती है और वो अपने मन के अंदर सोचता है कि उसने कभी सोचा भी नहीं था कि एल्जियर उसकी इतनी ज्यादा मदद कर देगा कि वो आसानी के साथ अगले रियलम पे भी जा सके। जिसके बाद कमरे के अंदर वुकिंग और मदर क्वीन आते हैं। वहीं पे मदर क्वीन डायरेक्ट आके टियान को छूते हुए कहते हैं कि इस बच्चे ने तो सच में अर्थ किंग रियलम पर ब्रेक थ्रू कर लिया है। वहीं पे वुकिंग पीछे से मदर क्वीन से कहते हैं कि उसने एलजीएल की ज्यादातर मेडिकल पावर को एब्जॉर्ब कर लिया है, लेकिन कुछ उसके अंदर बच गई होगी, इसीलिए उसे चुपचाप अगले रियलम पर ब्रेक थ्रू करने दो। इसके बाद टियान और उसकी बीवी की नजर एक दूसरे से मिलती है तो फिर टियान अपनी बीवी की तारीफ करता है कि वो आज बहुत ज्यादा खूबसूरत लग रही है, जिसपे वुकिंग शर्माते हुए कहती है कि ये सब बातें छोड़ो, अपनी बॉडी का ध्यान रखो। इस पे टियान आगे से कहता है कि चिंता की कोई बात नहीं है, वो पूरी तरीके से ठीक हो चुका है और एनर्जी उसके कोने कोने के अंदर कूद रही है। जिसके बाद टियान आगे बढ़ता है और वुकिंग को शुक्रिया कहते हुए कहता है कि मुझे पता है कि तुमने बहुत ज्यादा बलिदान दिए थे कल रात। वहीं पे मदर क्वीन टियान से कहते हैं कि तुम उसे ही शुक्रिया क्यों कह रहे हो, इधर मैंने भी बहुत ज्यादा मदद की है। तो फिर टियान हल्के से उसे भी शुक्रिया कह देता है। इसके बाद मदर क्वीन उसे दोबारा ऑफर देती है कि वो यहाँ पे जब चाहे तब आ सकता है, या फिर वो लगातार आया ही करे तो फिर उसकी डिसाइपल बहुत ज्यादा खुश होंगी और उसे हमेशा यहाँ पे वेलकम करेंगी। वहीं पे टियान आगे से भाई घबराते हुए साफ मना कर देता है क्योंकि वो किंग उसे घूर के देख रही थी।
खैर, इसके बाद वो लोग अपना वहाँ पे सारा काम खत्म करते हैं और वहाँ से हेवनली डेमोनिक सेक्ट की तरफ़ निकल लेते हैं। वहीं पे हम लोग सेक्ट के दोनों एल्डर्स को देखते हैं जो कि बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं और वो आपस में बात करते हुए कहते हैं कि उन्होंने सुना था कि पाट्रियाज के ऊपर दो इमोर्टल लेवल के कल्टीवेटर्स ने एक साथ हमला कर दिया है। एम्प्रेस उन्हें बचाने के लिए तो गई हैं, कहीं पाट्रियाज मर तो नहीं जाएँगे ना? इस पे दूसरा वाला कहता है कि चिंता ना करो, वो दोनों सही सलामत होंगे और यहाँ पे आते ही होंगे। खैर, उसी टाइम पे वुकिंग और टियान वहाँ पे आ भी जाते हैं और टियान वुकिंग से बंदर की तरह चिपका हुआ था। वुकिंग उससे कहती है, छोड़ दे भाई, क्या दूध भी पिला दूँ क्या? इसके बाद टियान वुकिंग से दूर हटता है और उससे पूछता है कि वो अगर इमोर्टल एम्परर रियलम पे है तो फिर वो आसानी के साथ वॉइड यानी स्पेस को काट के सीधा कई हज़ार किलोमीटर ऐसे ही आ सकती है तो फिर वो उड़ते हुए क्यों आई है? ये बहुत ज़्यादा डरावना था। इस पे वुकिंग उसे बताती है कि वो पक्का ऐसा कर सकती है, लेकिन अगर वो वॉइड के ज़रिए आती तो फिर टियान की बॉडी ही यहाँ पे आती, वो मारा जाता। फिर इसके बाद सेक्ट के जितने भी एल्डर और जितने भी डिसाइपल्स थे, वो सभी आगे बढ़ते हैं और टियान को गले लगा के भाई रोने लगते हैं और उससे कहते हैं कि वो यहाँ पे सही सलामत आया है तो फिर उनकी जान में जाना ही, नहीं तो वो लोग अभी मर ही रहे थे। खैर, जब वो लोग वहाँ पे खुशियाँ मना ही रहे थे कि उसी टाइम पे वहाँ पे एक डिसाइपल आता है, जिसकी हालत बहुत ज़्यादा खराब थे और वो उन लोगों को बताता है कि हेवनली विंड सिटी पूरी तरीके से बर्बाद हो चुकी है और वहाँ पे पूरी तरीके से नरसंहार मचाया जा चुका है, जिससे वो सभी लोग हैरान होते हैं और उससे पूछते हैं कि ये किसने किया है। एल्डर जाके जब उस डिसाइपल को चेक करते हैं, तब उन्हें पता चलता है कि ये बहुत बुरी तरीके से घायल है और किसी भी टाइम मारा जा सकता है। तो फिर टियान एल्डर से कहता है कि वो इसकी जान बचा सकता है। इस पे एल्डर थोड़ा सा गुस्से में कहते हैं कि ये ज़िंदगी और मौत का मामला है। भले ही टियान ने बहुत सारे झंडे गाड़े हों, लेकिन वो इस मामले में पीछे नहीं हट सकते हैं। उन्हें किसी ऐसे की ज़रूरत होगी जो कि मेडिकल फ़ील्ड के अंदर हो और वो हीलिंग के बारे में सब कुछ जानता हो। इस पे टियान आगे से कहता है कि वो भले ही मरे हुए को ज़िंदा नहीं कर सके, लेकिन वो छोटी मोटी टीकों को ठीक कर सकता है। तो फिर वोकिंग भी उसे परमिशन दे देती है। इसके बाद टियान वहाँ पे एक सितार को बाहर निकालता है और जैसा कि तुम्हें पता ही था कि टियान ने झरने के नीचे music of the spiritual veins को ओपन कर लिया था, इसीलिए वो वहाँ पे अब music of the spiritual vein का इस्तेमाल करने वाला था उस डिसाइपल को ठीक करने के लिए, जैसा कि मदर क्वीन ने टियान को ठीक करने के लिए किया था, जिससे एल्डर काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाते हैं कि टियान के पास ऐसी भी स्पिरिचुअल वेन्स हैं और वो अपने मन के अंदर सोचते हैं कि टियान ने ये सब कुछ कब सीखा। वहीं पे वोकिंग भी अपने मन के अंदर यही सोचती है कि उसने मदर क्वीन से डायरेक्ट इसे नहीं सीखा होगा और उसे ऐसा लगता है कि मदर क्वीन का हल्का सा चार्म टियान के बॉडी के अंदर रह गया होगा, जिसकी मदद से उसने इस टेक्निक को शायद सीख लिया होगा। फिर सिस्टम टियान को बताता है कि उसने दोबारा हर किसी को शॉक कर दिया है, इसलिए उसे एक और नई एबिलिटी मिलती है, जो कि निम्बल पाथ था। निम्बल पाथ बॉडी मूवमेंट और अटैक को एक सिंगल स्किल के अंदर कंबाइंड कर देगा बस। इसके बाद टियान वहाँ पे अपना सितार बजाना शुरू करता है और वो जैसे जैसे सितार बजाते जाता है, वैसे वैसे उस डिसाइपल की बॉडी हील होने लगती है और वो कुछ ही देर में ठीक हो जाता है। इसके बाद वो डिसाइपल उन लोगों के सामने झुक जाता है और उनसे चिल्लाते हुए कहता है कि हमारा बदला लो।
इसके बाद एल्डर उन लोगों को बताते हैं कि इन्होंने कुछ डिसाइपल को विंड माउंटेन के पास भेजा था क्योंकि वहाँ पे कई सारे जानवर सिटी के ऊपर हमला कर रहे थे, जिसपे वो डिसाइपल आगे से रोते हुए बताता है कि उसका नाम ये लेंग है, जो कि बीस्ट टेमर सेक्ट से है। जिसके बाद हमें फ्लैशबैक दिखाया जाता है विंड सिटी का, जहाँ पे हम लोग देखते हैं कि पहले ही कई सारे डिसाइपल मारे जा चुके थे और जो बचे कुचे थे वो बीस्टों के साथ फाइट कर रहे थे खुद को बचाने के लिए। वहीं पे हम लोग उसी डिसाइपल और उसके बिग ब्रदर को देखते हैं, जिनको तीन चार हाइना ने चारों तरफ से घेर लिया था और वो उनके ऊपर हमला करने वाले थे। पहले वाले डिसाइपल का नाम टियान सान था और दूसरे वाले का नाम ली चेंगडे था। ली सान से कहता है कि वो चुपचाप यहाँ से निकल ले और बाकी सभी डिसाइपल्स को सपोर्ट करे ताकि वो सभी लोग यहाँ से निकल सके, क्योंकि वो लोग इन सभी बीस्टों को एक साथ नहीं संभाल सकते हैं। उसी टाइम पे वहाँ पे लेंग आता है, जो कि रेड अलायंस के बीस्ट टेमर सेक्ट का था और ये एक जीनियस बीस्ट टेमर है और ये बहुत ही गंदी मौत मरने वाला है कुत्ते की तरह। जिसके बाद वो उन लोगों को बताता है कि उनमें से कोई भी बच के भाग नहीं सकेगा, सबकी कब्र यहीं पे खोदी जाएगी। और उसने एक बहुत बड़े भालू को टेम किया हुआ था जिसने पहले ही एक लड़की को पकड़ रखा था। इसके बाद वो टेम किए गए हुए सांपों का इस्तेमाल करते हुए उन दोनों के ऊपर हमला कर देता है। ली तो अपने वाले सांप को ब्लॉक कर लेता है, लेकिन सान उसे ब्लॉक नहीं कर पाता है और उसका हाथ घायल हो जाता है और वो पीछे जाके दीवार से जा टकराता है, जिसके बाद वो वहीं पे नॉकआउट हो जाता है। इसके बाद ली लेंग से कहता है कि तुम सभी लोगों ने यहाँ के जितने भी मॉन्स्टर्स थे उन सभी को कंट्रोल किया और यहाँ पे भेज दिया ताकि पूरी सिटी के अंदर नरसंहार मचाया जा सके। तुम लोग आखिर किस तरह के राइटियस हो? राइटियस उन लोगों को बोला जाता है जो सत्यवादी होते हैं, कोई गंदा काम नहीं और किसी की जान लेना तो दूर दूर की बात है। इस पे लेंग आगे से कहता है कि डीमंस को मारने के लिए थोड़े बहुत सेक्रीफाइस तो दिए ही जाते हैं। वहीं पे वो लड़की ली से कहती है कि ये साले दिमाग से पागल हैं, साइको हैं। इसके बाद वो ली से कहते हैं कि वो जल्दी यहाँ से भाग जाए और पार्टियाज को बुला के लाएगा, तभी वो लोग अपना बदला ले सकते हैं। इस पे लेंग आगे से कहता है कि वो यूजलेस पार्टियाज जो कि एक वुमन के ऊपर रिलाय करता है खुद को बचाने के लिए, वो मेरा क्या ही उखाड़ पाएगा। जिसके बाद वो काकासी बनने की कोशिश करता है और पीछे से उस लड़की के दिल को चुरा लेता है। जिसके बाद वो उस लड़की को नीचे पकड़ लेता है और ली से कहता है कि अगर तुम्हारा पार्टी आज यहाँ पे बदला लेने के लिए आता भी है तो फिर मैं उसे इतनी बुरी तरीके से मारूंगा कि वो खुद मौत की भीख मांगेगा, मुझे मार दो ये कहते हुए। इस पे ली आगे से रोते हुए कहता है कि उनका पार्टी आज उन्हें कभी भी नहीं छोड़ेगा, टियान की बात हो रही है। जिस पे लेंग आगे से उसके ऊपर अटैक करते हुए कहता है कि हम सभी सत्यवादी हैं, हम तुम्हारे जैसे डीमंस के ग्रुप को अपने बिजनेस के मामले में कैसे पंगा लेने दे सकते हैं। इसके बाद वो अपने भालू के पंजे का इस्तेमाल करता है और उन दोनों को कुचल के वहीं पे मार देता है। लेकिन लेंग उनकी बॉडी को ऐसा ही नहीं छोड़ता है और वो अपने लोगों को बुला के उन्हें ऑर्डर देता है कि इन दोनों को दरवाजे के बाहर लटका दो, मैं चाहता हूँ कि लोगों को दिखाई दे कि हेवनली डिमोनिक सेक्ट किसी भी काम का नहीं है। इसके बाद वो लोग बिल्कुल ऐसा ही करते हैं और उन दोनों को दरवाजे के ऊपर लटका देते हैं। मैं तुम्हारा खून खौलाने के लिए तुम्हें एक और चीज बता देता हूँ कि मारने के बाद जो इन्हें लटका दिया गया है ये इनकी सेक्ट के लिए बहुत ज्यादा डिसरिस्पेक्टफुल माना जाएगा और ऊपर से इन दोनों की भी बेइज्जती की जा रही है इस तरीके से मारने के बाद इन्हें लटका के। खैर स्टोरी पे वापस आते हैं और जब सान की आंखें खुली थी तब सब कुछ पहले ही बर्बाद हो चुका था। इसके बाद वो टियान से चिल्लाते हुए कहता है कि उनकी बॉडी अभी भी गेट पे लटकी हुई है और उसे किसी भी कीमत पे बदला चाहिए, उसे बदला नहीं इंतकाम चाहिए। ये सभी बातें जान के एल्डर को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और वो बहुत ज्यादा खूंखार हो जाते हैं। इसके बाद वो इहे से परमिशन मांगते हैं क्या वो विंड सिटी जाके जितने भी वहाँ पे लोग हैं उन सभी को मार सकते हैं, लेकिन टियान आगे से मना करने लगता है। वो सभी लोग हैरान होकर पूछते हैं कि ऐसा क्यों, तो टियान बताता है कि beast tamer sect red alliance के साथ जुड़ा हुआ है और शायद से ये उनकी चाल हो सकती है कि अगर हम लोग उनके डिसाइपल को मार देंगे तो फिर वो लोग इस बात का फायदा उठा के हमारे ऊपर हमला कर सकते हैं और हम लोग शायद एक साथ उन लोगों से नहीं निपट सकते हैं। जिसपे वो सभी लोग गुस्सा होकर कहते हैं कि वो लोग बदला भी नहीं ले सकते हैं अपने साथियों का जो वहाँ पे बहुत बेदर्दी के साथ मारे गए हैं। टियान आगे से कहता है कि मैंने ये नहीं कहा कि हम लोग बदला नहीं ले सकते हैं। वो किंग टियान से पूछती है क्या तुम्हारे पास कोई आइडिया है, इस पे टियान बताता है कि हम लोग वही तरीके का इस्तेमाल करेंगे जिस तरीके का उन लोगों ने किया है। हम भी सेम जनरेशन के डिसाइपल्स को वहाँ पे भेजेंगे और वो लोग एक दूसरे को आपस में मारेंगे। इसके बाद राइट अलायंस के पास कोई भी अधिकार नहीं रहेगा कि वो हमारे सेक्ट के खिलाफ कोई कदम आगे बढ़ा सकें। लेकिन एल्डर टियान को बताते हैं कि लिंग नंबर वन जीनियस है उनके सेक्ट का और वो बहुत ज्यादा शक्तिशाली है और उनके डिसाइपल्स के पास अभी भी कोई ऐसा डिसाइपल नहीं होगा जो उसका अपोनेंट बनने के लायक हो। टियान आगे से कहता है कि वो जाएगा, वो अपने साथियों का बदला लेने के लिए जाएगा, फिर वो लोग चाहे सत्यवादी हो या फिर वत्यवादी कोई फर्क नहीं पड़ता है। और वो इसकी परमिशन दे देती है और उन लोगों से कहती है कि अगर उन्हें जाना है तो वो लोग जा सकते हैं। इससे एल्डर काफी ज्यादा हैरान होता है और वो किंग को बताता है कि लिंग अर्थ किंग रियलम के फोर्थ लेवल पे है और टियान के लिए उसे संभालना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा, वो परमिशन कैसे दे सकती है। लेकिन वो किंग बताती है कि टियान उन्हें हमेशा भाई मिरेकल्स दिखाते ही रहता है, इसलिए उन लोगों को टियान के ऊपर भरोसा करना चाहिए। तो फिर एल्डर भी इस बात को मान जाते हैं। खैर उसके बाद वहाँ पे हम लोग देखते हैं कि कई सारे डिसाइपल आते हैं जो कि बहुत ज्यादा थे और ये सभी भाई खौले हुए थे, इनके साथी भी मारे गए थे, इसीलिए वो सभी उन लोगों से परमिशन मांगते हैं टियान के साथ जाने के लिए। तो फिर एल्डर उन्हें परमिशन दे देते हैं और उनसे कहते हैं कि अगर वो लोग इतनी ही ज्यादा ईमानदारी दिखा रहे हैं तो वो उनकी मदद करेंगे। इसके बाद वो वहाँ पे चेसिंग विंड फ्लेम को बुलाते हैं जो कि भाई घोड़ा था और उसके बालों की जगह पे आग लगी हुई थी। एल्डर बताते हैं कि ये रैंक टू का डिमोनिक बीस्ट है, ये फाइटिंग के मामले में इतना ज्यादा शक्तिशाली नहीं है, लेकिन इसकी रफ्तार बादल के नाम पे है। बादल इन्हें आधे दिन के अंदर ही हेवनली सिटी पहुंचा देगा। इसके बाद वो सभी लोग बादल के ऊपर बैठते हैं और टियान उन्हें लीड करते हुए विंड सिटी की तरफ ले जाने लगता है। और ये सभी लोग चिल्लाते हुए कह रहे थे कि खून के बदले खून, आग के बदले आग, फाड़ दी जाएगी इनकी आज। जिसके बाद वो सभी लोग विंड सिटी के माउंटेन के अंदर पहुँच जाते हैं और यहाँ पे जंगली जानवर बहुत ज़्यादा रहते हैं और वो इनके ऊपर किसी भी वक्त हमला कर देते हैं। उसी टाइम पे टियान को खून की महक आती है और जब वो नीचे देखता है तो फिर उसे वहाँ पे कई सारे पंजों के निशान दिखाई देते हैं और उनके ऊपर खून के निशान भी लगे हुए थे और खून की खुशबू सामने की तरफ़ से आ रही थी। और जब टियान सामने की तरफ़ देखता है तो फिर उसे वहाँ पे कई सारे बीस्ट दिखाई देते हैं जो कि उनके अंदर आने का इंतज़ार कर रहे थे। तो फिर एक डिसाइपल आगे बढ़ता है और वो टियान से कहता है कि वो यहाँ पे सभी डिसाइपल्स को, सॉरी, सभी बीस्ट को रोक के रखता है और वो आगे जाए। टियान आगे से कहता है कि ये भले ही खतरनाक है और बहुत ज़्यादा शक्तिशाली होते हैं, लेकिन ये सभी फिर भी रैंक वन के मॉन्स्टर हैं। वो यहाँ पे इनके ऊपर अपनी नई स्किल का इस्तेमाल कर सकता है। इसके बाद टियान वहाँ पे अपना सितार निकालता है और हेवनली साउंड स्लैशर का इस्तेमाल करते हुए सामने की तरफ़ एक स्लैश मारता है। तो वो सभी बीस्टों के साथ साथ जितने भी पेड़ सामने की तरफ़ आते हैं, उन सभी को काटते हुए निकल जाता है और उन सभी बीस्टों के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। इसको देख के सभी डिसाइपल बहुत ज़्यादा हैरान हो जाते हैं कि टियान का सितार हील करने के साथ साथ अटैक भी कर सकता है। वह सिस्टम टियान को बताता है कि उसने पूरे ग्रुप को शॉक कर दिया है, इसीलिए उसे सौ और कल्टीवेशन पॉइंट मिलते हैं। इसके बाद वो लोग विंड सिटी के अंदर पहुँच जाते हैं तो फिर उनकी मुलाकात उन लोगों के साथ होती है, जिन लोगों को मार के लटका दिया गया था, जिनमें से ली की बॉडी भाई गायब हो चुकी थी, वहाँ पे सिर्फ़ उसका सर ही बचा था। इसके बाद टियान उनकी रस्सियाँ काटता है और उन्हें नीचे उतार लेता है। वह फिर सिस्टर के हाथों से एक लेटर नीचे गिरता है और जब टियान उसे खोल के देखता है तो उसमें टियान के लिए ही मैसेज छोड़ा गया था कि वो उसका माउंटेन की क्लिफ के ऊपर इंतज़ार कर रहा है। अगर उसके अंडों में गूदा है तो फिर वो आके उसे वहाँ पे मिले, वो लोग वहीं पे फाइट करेंगे। इसके बाद टियान ले चेंग संग से कहता है कि तुम अपने आदमियों को लो और यहाँ पे जितने भी बीस्ट हैं उन सभी को मारो और सर्वाइवर्स को बचा लो। इसके बाद जो लोग मारे गए हैं उन्हें प्रॉपर बुरियल दो और जितने भी डिसाइपल्स की बॉडी खो गई है मैं उनका इस्तेमाल करते हुए उस तरफ़ जाता हूँ जहाँ पे वो लोग हैं। इसके बाद मैं उनके बाकी बॉडीज को ढूंढूँगा और उन्हें वापस ले आऊँगा। इसके बाद टियान वहाँ से बदला लेने के लिए निकल जाता है वाटर ड्रैगन स्टेप का इस्तेमाल करते हुए। इसके बाद हम लोग लिंग और उसके साथियों को देखते हैं जहाँ पे ये सभी खुशियाँ मना रहे थे कि उन लोगों ने हिमालय डिमोनिक सिटी के कई सारे डिसाइपल्स को मार दिया है और उन्हें कई सारे पॉइंट मिले हैं जिनकी मदद से ये कई सारे ट्रेजर्स को ले सकते हैं। साथ ही में ये लोग टियान के बारे में भी बात करते हैं कि वो यहाँ पे इन लोगों के साथ बदला लेने के लिए आ रहा है, लेकिन ये लोग टियान की अफवाह को अफवाह ही समझते हैं और लिंग आगे से कहता है कि वो जैसे ही यहाँ पे आएगा तो वो उसके साथ निपट लेगा, आखिर कचड़ा तो कचड़ा ही होता है। इस पे वो लोग आगे से बताते हैं कि उन लोगों ने सुना है कि ज्यादातर पैट्रियार्च हमेशा अपनी बीवी के पास ही पीछे ही छुपता है खुद को बचाने के लिए, इसीलिए ये लोग टियान को घुटनों के ऊपर बैठ के भीख मांगते हुए देखने में बहुत ज्यादा मजा लेंगे। खैर उसी टाइम पे वहाँ पे बहुत जोरों की हवा चलने लगती है तो वो लोग हैरान होने लगते हैं। इसी के बाद हम लोग देखते हैं कि उन्होंने जितने भी लोगों को माउंटेन क्लिफ के ऊपर बिठा रखा था और लोगों के ऊपर हमला होता है और वो सभी एक एक करके मारे जाते हैं, जिससे लेंग भी बहुत ज़्यादा हैरान हो जाता है और कुछ ही देर के अंदर वहाँ पे जितने भी गार्ड्स थे, वो सभी गार्ड्स भगवान के पास चले जाते हैं और मारे जाते हैं। और इन लोगों को घंटा समझ में नहीं आया था कि यहाँ पे हो क्या रहा है, क्योंकि इन लोगों को बस हवा सुनने की आवाज़ सुनाई दे रही थी, बाकी कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। खैर, अभी जो लड़की लेंग के साथ चिपकी हुई थी, उसका भी नंबर आ जाता है और वो भी मारी जाती है। जिसके बाद टियान लेंग के सामने आता है और उससे कहता है, बीस्ट सेक्ट का बहुत बड़ा जीनियस उसकी भी फटती है मरने से। लेंग उसे पूछता है, कौन है रे तू? तू यहाँ पे क्या करने के लिए आया है? टियान आगे से कहता है कि मैं वो हूँ जो यहाँ पे तुम्हें कुत्ते की तरह मारने के लिए आया है। तो फिर लेंग टियान से कहता है कि वो बस अर्थ किंग रियलम पे है और उसकी कोई भी औकात नहीं है कि वो उसका अपोनेंट बने, वो यहाँ पे उसे चींटी की तरह मसल देगा। इसके बाद वो टियान के ऊपर हमला करने के लिए तेज़ी के साथ आगे बढ़ता है। तो उसी टाइम पे टियान वहाँ पे अपनी स्पिरिचुअल सी को रिलीज़ करता है, जो कि औरा की तरह होता है, जिसको देख के लेंग काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है क्योंकि टियान सिर्फ़ अर्थ किंग रियलम पे है, लेकिन उसका spiritual C immortal emperor cultivated level से भी बहुत ज़्यादा है। इसके बाद टियान अचानक से लेंग के पास आता है और उसे कहता है कि फाइट के दौरान डिसअट्रैक्ट नहीं हुआ जाता है। इसके बाद वो अचानक से लेंग के ऊपर एक पाम अटैक करता है और वो पाम अटैक सीधा जाके लेंग से लगता है और वो नीचे की तरफ़ उसे ग्राउंड की तरफ़ दबा देता है। इससे लेंग काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है और घायल हो जाता है। और अब जाके लेंग को पता चलता है कि ये वही लेजेंडरी पार्टी आज है जिसको ये मारने के बारे में सोच रहा था। और वो टियान से कहता है कि तुम तो साला औरतों के पीछे छुपते थे, यहाँ पे इस तरह से बाहुबली क्यों बन रहे हो? वह सिस्टम टियान को बताता है कि उसने लिंग को हैरान कर दिया है, इसीलिए उसे बीस्ट टेमर कॉल टेक्निक मिलती है। बेसिकली टियान को अब बीस्ट टेम करने की एबिलिटी मिल चुकी है बस। और टियान भी इसे काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है कि उसे बीस्ट टेमर कॉल मिल गया। टियान हमें बताता है कि बीस्ट सेक्ट बहुत ज़्यादा फ़ेमस है, सिर्फ़ अपनी बीस्ट को टेम करने की स्किल की वजह से, और उनके ज़्यादातर डिसाइपल्स बीस्ट के ऊपर ही निर्भर रहते हैं फाइट करने के लिए। और अगर उनका टैलेंट काफ़ी ज़्यादा अच्छा है तो फिर वो आसानी के साथ अकेले दस लोगों के साथ फाइट कर सकते हैं। और टियान को ये सभी बातें जान के मुस्कुराहट होने लगती है। लेंग उसे पूछता है कि मुस्कुरा क्यों रहे हो भाई? इस पर टियान आगे से कहता है क्योंकि उसे एक नया तरीका पता चल चुका है उसको पापों का प्रायश्चित करने के लिए। इस पे लेंग आगे से कहता है कौन से पाप? एशियन टाइम से अंदर ही राइटियस और डिमोनिक पाथ के बीच में बवाला होते आ रहा है और राइटियस हमेशा डिमोनिक पाथ वालों को मार देते हैं। और ये सब करने में कौन सी बुराई है? टियान उसे कहता है, नहीं बाबू, तुम थोड़ा सा गलत हो। इतना याद रखो, यहाँ पे जो ताकतवर होगा वही नियम को बनाएगा और वही हमेशा जिएगा। और अभी के लिए अपन ताकतवर है, इसीलिए तो यहाँ पे मारा जाएगा। जिसपे लिंग टियान से कहता है कि बच्चों की तरह बातें करना बहुत ज़्यादा पसंद है ना तुम्हें। इसके बाद वो वहाँ पे एक हाई ग्रेड का स्पिरिचुअल वेपन मंगाता है, जो कि डिमोनिक ग्रॉट था, यानी कि बोतल जिसमें दारू रखी जाती है। लेकिन लिंग हमारा अलग ही लेवल पे था, इसलिए वो दारू की जगह पे इनके अंदर ज़िंदा बीस्टों को रखता है। इसके बाद वो अपने बीस्टों को रिलीज़ करता है और उन्हें ऑर्डर देता है कि जाओ और जाके इस बंदे की बॉडी को चीर फाड़ दो और जो भी कुछ बचे यहाँ पे ले आना।
इसके बाद वो सभी बीस्ट एक साथ टियान के ऊपर हमला कर देते हैं। टियान उनसे कहता है कि मैं साला यही सोच रहा था कि सभी बीस्ट कहाँ पे चले गए, लेकिन तुमने तो उन्हें अपने पास रखा था। खैर कोई बात नहीं है, मेरे लिए ही काम आसान हुआ है। इसके बाद वो अपना सितार और बांसुरी वहाँ पे मंगा लेता है और उन्हें बजाना शुरू कर देता है। इसकी मदद से वो वहाँ पे बीस्ट टेमर कॉल टेक्निक का इस्तेमाल करने लगता है, जिससे वो सभी बीस्ट वहीं पे रुक जाते हैं और लेंग और ज्यादा हैरान हो जाता है, क्योंकि उसे पता ही नहीं था कि टियान बीस्ट टीम भी कर सकता है और उसकी टेमिंग स्किल लेंग से भी ज्यादा अच्छी साली अच्छी थी। और वो लेंग की बेइज्जती करते हुए कहता है कि तुम्हारे टेमिंग स्किल बहुत ज्यादा घटिया है। जिस पे लेंग आगे से चिल्लाते हुए कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बेइज्जती की, मेरे मास्टर के अलावा कोई भी मेरी टेमिंग स्किल को सप्रेस नहीं कर सकता है। इस पे टियान उसे कहता है ठीक है फिर मैं तुम्हारे मास्टर के नाते तुम्हें एक अच्छा खासा सबक सिखा देता हूँ। जिसके बाद वो लंके ही बीस्टों को कंट्रोल करते हुए उन्हें ऑर्डर देता है कि जाओ और जाके अपने मास्टर को अच्छा सा सबक सिखा दो। तो फिर वो सभी बीस्ट एक साथ लेंग के ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ने लगते हैं। लेंग आगे से अपनी तलवार को निकाल लेता है और अपने बीस्टों के ऊपर ही हमला करके उन्हें मारने लगता है, लेकिन इसका कोई भी फायदा नहीं था। तादाद होने की वजह से वो काफी बुरी तरीके से घायल हो रहा था और मारा जा रहा था। टियान जले पे नमक छिड़कते हुए कहता है कि कैसा लग रहा है भाई अपने ही बीस्टों से मार खाते हुए, तुम्हें तो पता ही चल गया होगा कि तुम्हारे बीस्ट कितने ज्यादा शक्तिशाली हैं। जिसपे लेंग बीस्टों को मारते हुए टियान को बहुत ज्यादा घटिया कहता है। टियान आगे से अपनी शॉट को निकालते हुए कहता है कि घटिया, ये तो बस सिंपल सी बात है कि आग के बदले आग और खून के बदले खून, इसमें कौन सी बुराई है। तुम यहाँ पे लेके आए अपने डिमोनिक बूस्ट को और पूरी हेवनली विंड सिटी को बर्बाद करके रख दिया। क्या तुमने कभी सोचा भी नहीं था कि ऐसा भी दिन आएगा जहाँ पे तुम भी मारे जा सकते हो। इसके बाद टियान अपनी शॉट को लेंग के कंधे के अंदर घुसा देता है और उसे कहता है कि ये उन लोगों की तरफ से है जो कि सिटी के अंदर मारे गए हैं। इसके बाद वो अपनी शॉट को बाहर निकाल लेता है तो लेंग आगे से चीखने लगता है, लेकिन वो आगे से चीख ही रहा था कि टियान अपनी शॉट को उसने घुटने के अंदर घुसा देता है और उसे कहता है कि ये मेरे डिसाइपल्स की तरफ से जिनको तुमने मारा था। जिसपे लेंग की अब आंखें बाहर आने लगती हैं और वो टियान से कहता है कि बस मुझे मार दो, इस तरह से तड़पाना बंद करो। टियान उसे कहता है कि मार दो, जब तुम वहाँ के लोगों को तड़पा रहे थे तब उनके सफरिंग को एंजॉय कर रहे थे, तो फिर तुम्हें ऐसा क्यों लगा कि मैं तुम्हें काफी आसानी के साथ मार दूंगा। जिसपे लेंग वहां से रेंगते हुए भागने की कोशिश करने लगता है और कहता है कि बीस्ट टीमर सेक्ट के डिसाइपल कहाँ पे हैं, ये वो सभी मारे गए। टियान उससे कहता है कि तुम यहाँ से भाग नहीं सकते हो, तुम्हारे पाप का घड़ा भर चुका है और मैं तुम्हें ड्रम भी नहीं लगाने दूंगा। अब तुम्हें अपनी जान दे के ही अपने पापों का पश्चाताप करना पड़ेगा। इसके बाद हम लोग सिटी के अंदर देखते हैं तो फिर उन लोगों ने पूरी तरीके से जो भी लोग वहाँ पे मरे थे उन्हें प्रॉपर बुरियल दे दिया था। इसके बाद टियान वहाँ पे आता है और उन लोगों से पूछता है क्या तुमने सब कुछ संभाल लिया। वहीं पे जब वो लोग नीचे की तरफ देखते हैं तो फिर उन्हें लेंग दिखाई देता है, क्योंकि टियान ने लेंग को बालों से पकड़ रखा था और वो यहाँ पे उसे घसीटते हुए लाया था।
टियान उन लोगों से कहता है कि मैंने इसकी टांगे इसलिए छोड़ दी हैं ताकि ये यहाँ पे इन लोगों से माफ़ी मांग सके। जिसपे वहाँ के जितने भी डिसाइपल थे, वो सभी लैंग के ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा थे और वो कहते हैं कि हम इसे इतनी बुरी बात मारेंगे कि ये दोबारा कभी किसी को मारने के बारे में सोचेगा भी नहीं। वहीं पे लैंग घबराते हुए उन लोगों से कहता है कि पास नहीं आना। इसके बाद वो सभी लोग मिलके लैंग को भाई कुत्ते की तरह पीटते हैं और उसे मार देते हैं। इसके बाद टियान वही करता है जो लैंग ने उसके साथियों के साथ किया था। वो भी लैंग को मार के उसे दरवाजे के ऊपर टांग देता है। फिर एक डिसाइपल टियान से पूछता है कि उसने इसे तो मार दिया है, लेकिन बाकी लोगों का क्या? इस पे टियान उसे कहता है कि उसे चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी लोगों को भी टियान ने अकेले ही निपटा दिया है। इससे वो सभी लोग हैरान होकर कहते हैं कि टियान ने अकेले ही पूरे सेक्ट को वाइप आउट कर दिया और उसे एक खरोच तक नहीं आए। इस पे सिस्टम टियान को रिवॉर्ड देता है सभी लोगों को सौ करने के लिए कि उसे पाँच हज़ार और कल्टीवेशन पॉइंट मिलते हैं। टियान अपने मन के अंदर सोचता है कि उसके पास बहुत ज़्यादा और हो गया है और शायद से वो बहुत जल्द ही ब्रेक थ्रू करने वाला है और अगले ही पल टियान ब्रेक थ्रू करके fourth star earth king realm बन जाता, रियलम पे आ जाता है। इससे वो डिसाइपल और ज़्यादा हैरान होकर कहते हैं कि उन्होंने सुना था कि लोग फाइट करने के बाद चोटों से भर के आते हैं, लेकिन उनके इंसेक्टर तो फाइट करने के बाद ब्रेक थ्रू कर रहे हैं। इसके बाद टियान उन लोगों से कहता है कि यहाँ का सारा काम खत्म हो चुका है तो फिर हमें वापस लौट जाना चाहिए। इसके बाद वो लोग सेक्ट की तरफ़ आगे बढ़ने लगते हैं, लेकिन उसी टाइम पे वहाँ पे उन्हें अर्थक्वेक दिखाई देने लगता है और पूरी ज़मीन हिलने लगती है। टियान उन लोगों को बताता है कि बीस्टों का एक और झुंड यहाँ पे आ रहा है। इससे वो सभी लोग हैरान होने लगते हैं कि हम लोगों ने तो बीस्ट टेमर से निपट लिया है तो फिर यहाँ पे बाकी सभी बीस्ट क्या करने के लिए आ रहे हैं। टियान कहता है कि विंड सिटी को अभी ही शांति मिली है और हम लोग यहाँ पे दूसरे बीस्टों को आने नहीं दे सकते हैं। इसके बाद टियान सभी डिसाइपल्स को ऑर्डर देता है कि सभी एक साथ आओ और इस मामले की तहकीकात करते हैं कि यहाँ पे क्या चल रहा है। इसके बाद वो लोग चलते चलते माउंटेन के डार्क विंड एरिया की तरफ़ आ जाते हैं, जहाँ पे और भी ज़्यादा खतरनाक डिमोनिक बीस्ट रहते हैं। फिर डिसाइपल टियान को बताता है कि वाइल्ड बीस्ट ज़्यादातर नाइट के टाइम पे बाहर नहीं आते हैं और उनका इस टाइम पे बाहर आना बहुत ज़्यादा अजीब बात है। इसके बाद उन्हें कई सारे बीस्ट दिखाई देते हैं जो कि तादाद में थे और झुंड में थे, जबकि इनका ग्रुप अलग अलग था और वो सभी तेज़ी के साथ आगे बढ़ते हुए उन लोगों के ऊपर हमला कर देते हैं। टियान अपना सितार निकाल लेता है, लेकिन डिसाइपल टियान से कहता है कि वो अकेले इन सभी बीस्टों को नहीं संभाल सकता है, उन्हें वापस लौट जाना चाहिए। लेकिन टियान उसी टाइम पे सितार बजाता है और बीस्ट टीमिंग एबिलिटी का इस्तेमाल करते हुए उन सभी बीस्टों को टीम करने लगता है। इस बात को देख के वो डिसाइपल भी बहुत ज़्यादा हैरान होता है कि टियान बीस्ट टीमिंग सेक्ट की टीमिंग स्किल का इस्तेमाल कर सकता है। टियान अपने मन के अंदर सोचता है कि इसके पास सॉर्ड दाव था, म्यूज़िक दाव था, अब बीस्ट टीमिंग दाव भी आ चुका है। क्या उसका पार्टी आज जितने भी दाव हैं उन सभी को मास्टर करने वाला है। फिर हम लोग देखते हैं कि टियान ने सक्सेसफुली बीस्ट को टेम कर लिया था, जिसके बाद टियान उनमें से एक बीस्ट को अपने पास बुलाता है।
तो हमें पता चलता है कि ये बीस्ट अजुरे ड्रैगन सेकंड लेवल का बीस्ट है। टियानो से पूछता है, बताओ भाई, इतनी तादाद में बाहर काहे आ रहे हो, वो भी अलग अलग बिरादरी में। इस पे वो टाइगर आगे से टियान को बताना शुरू करता है कि वो लोग किसी चीज से बहुत ज्यादा घबराए हुए हैं, इसीलिए वो जंगल को छोड़ के बाहर आ रहे हैं। टियानो से कहता है कि मुझे अंदर ले चलो, मुझे बताओ कि तुम्हें किस चीज से डर लग रहा है। तो फिर वो बीस्ट टियान को एक केव के पास लेके जाता है, सॉरी एक खाई के पास, जिसके अंदर से बहुत ज्यादा एनर्जी रिलीज हो रही थी और ये एनर्जी किसी कब्र से बाहर निकल रही थी और उसी टाइम और उसी टाइम पे उस कब्र के अंदर से बहुत ज्यादा एनर्जी निकलती है। दरअसल ये कब्र नहीं थी, बस एक डंजन टाइप की थी और अब गेट ओपन हो चुका था। इसीलिए वो डिसाइपल टियान को बताता है कि ये फिनोमिना बहुत ज्यादा रेयर है और यहाँ पे कई सारे ग्रेट ट्रेजर्स हो सकते हैं। जिसपे टियान उस डिसाइपल से कहता है कि तुम सभी लोग वापस लौट जाओ, मैं नीचे जाके देखता हूँ कि वहाँ पे क्या है। लेकिन उस डिसाइपल टियान से कहता है कि हमें चल के पहले एम्परस को इस बारे में बता देना चाहिए। लेकिन टियान उसकी बात को इग्नोर करते हुए खाई के नीचे कूद जाता है और जब वो खाई के नीचे जा रहा था तो फिर उससे बहुत ज्यादा वहाँ पे अजीब ऑरा दिखाई देता है और कोई अचानक से उसके ऊपर अटैक कर देता है। लेकिन टियान आसानी के साथ उसे डॉज कर लेता है और जब वो नीचे आता है तो फिर उसे वहाँ पे उसे एक ह्यूमन मॉन्स्टर दिखाई देता है जो कि आधा सांप थी और आधी इंसान, जो कि टियान से कहती है कि मैंने सोचा भी नहीं था कि तुम यहाँ पे आ जाओगे, लेकिन तुम तो कमसन कमीना हो बेस, मेरे ऊपर तुम्हारा इंटरेस्ट आ रहा है। टियान सिस्टम से पूछता है कि वो इस क्रिएचर के बारे में कुछ भी जानता है, तो फिर सिस्टम टियान को बताता है कि ये एक गार्डियन बीस्ट है जिसकी रैंक सेवन या फिर उससे ऊपर की हो सकती है। टियान अपने मन के अंदर सोचता है कि ये सेंट एम्परर रियलम से भी ऊपर का है, इसीलिए वो अपने मन के अंदर सोचता है कि उसकी टेमिंग स्किल इसके ऊपर काम करेगी। इसके बाद वो वहाँ पे सितार को बजाते हुए उस बीस्ट को टेम करने की कोशिश करता है, लेकिन बीस्ट के ऊपर इसका कोई भी असर नहीं होता है और बीस्ट उसे कहती है कि तुम तो साला पहली मुलाकात में ही मेरे ऊपर चढ़ना चाहते हो, लेकिन मैं अभी तक रेडी नहीं हूँ। इसके बाद वो टियान के ऊपर हमला करती है, लेकिन टियान उसे दोबारा डॉज कर लेता है। लेकिन जब टियान हवा में होता है तब वो बीस्ट दोबारा टियान के ऊपर हमला कर देती है। टियान को समझ में आ जाता है कि वो उसका सामना नहीं कर पाएगा और वो अपने मन के अंदर सोचता है कि मुझे इसका ध्यान भटका के यहाँ से निकलना ही पड़ेगा। लेकिन वो बीस्ट टियान के ऊपर अपनी पूंछ से अटैक करते हुए कहती है कि वो इस जगह को पिछले बीस सालों से गार्ड करती आ रही है और वो काफी टाइम से इसके खुलने का भी इंतजार कर रही थी और ये बहुत बड़ा कोइंसिडेंट है कि इसके खुलते ही टियान यहाँ पे आ गया। टियान उसे कहता है हाँ हाँ दीदी, मैं यहाँ पे अचानक से ही आया हूँ, मेरे को जाने दो। लेकिन वो बीस्ट टियान से कहती है क्योंकि हम दोनों ही यहाँ पे भाग्य से मिले हैं तो फिर मुझे थोड़ा सा तुम्हारा ख्याल रखने दो। इसके बाद वो अपने दांतों को निकालती है और टियान के ऊपर हमला करने के लिए आगे बढ़ने लगती है। अभी तक मुझे ये क्यूट लग रही थी लेकिन अब नहीं लग रही है। लेकिन उसी टाइम पे वहाँ पे वुकिंग आती है जो कि उस बीस्ट के ऊपर हमला करती है तो वो जल्दी से पीछे हट जाती है। इसके बाद वुकिंग टियान के पीछे आती है और उस बीस्ट से कहती है कि तुम्हारी औकात कैसे हुई भाई पति को छूने की।
इसके बाद वुकिंग तेज़ी के साथ आगे बढ़ती है और उस बीस्ट के ऊपर एक जोरदार अटैक करती है, जिससे वहाँ पे एक तगड़ा धमाका होता है, लेकिन वो बीस्ट मारे नहीं जाती है और वहाँ पे बैरियर आ जाता है, जिसके बाद वो वहाँ से गायब हो जाती है। इसके बाद वुकिंग और टियान को पता चलता है कि ये बीस्ट कोई फ्रीली नहीं घूम रहा था, ये ऑटोमेटिकली ही टॉम्ब यानी कि कब्र का बैरियर बन चुका है और बैरियर उन्हें अंदर जाने से रोक रहा था। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पे खत्म होता है। तो गाइस मैंने तुम लोगों को बताया था कि मैं दो तीन मानवा एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, जो पहले से ही एक्सप्लेन है, जिनमें से पहली मानवा का नाम है please slay the demon young master. और मुझे पता है कि इसको मेरे दोस्त एनिगाय ने पहले से ही एक्सप्लेन कर रखा है, लेकिन मैं फिर भी इसे एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। तो मुझे बस तुम्हारी परमिशन की जरूरत है, बाकी मेरा क्या है, मेरे को तो पैसे छापने से मतलब है बस। और हाँ, वीडियो को लाइक कर दो और comment कर दो, और तुम्हारे पास जितने भी मानहुआ हैं, मानहुआ चाइनीज मानहुआ, वो मुझे बता दो, मैं थोड़ा सा उन्हें चेक कर लूंगा। तुम्हारी बताई हुई मानहुआ ही मैं रीड करके खुश रहता हूँ। और हाँ, तुम्हारी बताई गई मानहुआ को मैं रीड कर लेता हूँ, भले उन्हें एक्सप्लेन ना करूँ।